हेलो मेरे प्यारे स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हम कक्षा आठ गणित का चैप्टर फोर आंकड़ों का प्रबंधन, इसे पूरा कवर करेंगे। तो इस वीडियो में आप पहले तो पूरे चैप्टर का सार सीखेंगे कि पूरे चैप्टर में क्या-क्या चीज़ें हैं। बेसिकली आसान भाषा में आपको पूरा चैप्टर समझाया जाएगा और उसके बाद प्रश्नावली चार दशमलव एक और चार दशमलव दो को भी हम इस वीडियो में हल करेंगे। अभी तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और वीडियोस को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ में शेयर करें। तो शुरू करते हैं और सबसे पहले समझिए इस चैप्टर के कॉन्सेप्ट। ऑल राइट, तो आंकड़े क्या होते हैं? देखो, मैं आपको सिंपल वे में समझाता हूँ। सुना होगा अगर आपको क्रिकेट में रुचि है कि कमेंटेटर कहते हैं कि इस ग्राउंड में जिस टीम ने पहले बैटिंग की है वो सत्तर प्रतिशत जीती है और बाद में बैटिंग करने वाली टीम केवल तीस प्रतिशत बार जीती है। ये क्या है? ये आंकड़े हैं। अब इससे फ़ायदा क्या हुआ? इससे फ़ायदा ये होगा कि जो टीम टॉस जीतेगी उसके माइंड में ये होगा कि मुझे पहले बैटिंग करनी है, क्योंकि यहाँ पहले बैटिंग करने वाली जो टीम है उसको फ़ायदा मिलता है। इस पिच का मिजाज ऐसा है कि पहले बैटिंग करने वाली टीम को फ़ायदा होता है, तो वो भी टॉस जीत के ऐसा करेगी। तो ये सब कैसे पता चला? ये आंकड़ों से पता चला। आजकल तो आंकड़ों का बहुत ज़्यादा रोल होता है। इवन आप अपने छोटे-मोटे खर्चे भी अगर आप लिख रहे हैं कि मैंने जनवरी के महीने बाहर खाने पे इतना खर्चा किया, फरवरी के महीने इतना खर्चा किया, मार्च के महीने इतना खर्चा किया, अगर आप उसका हिसाब रखते हैं तो फिर आपको फ़ायदा होता है उससे। आप ये देखते हो कि अरे यार मेरे खर्चे तो बढ़ रहे हैं, मुझे खर्चों में कंट्रोल करना चाहिए। अगर आप आंकड़े ही नहीं रखेंगे तो आपको पता ही नहीं चलेगा कि आपके खर्चे कम हो रहे हैं या ज़्यादा हो रहे हैं। तो आंकड़े रखने का, आंकड़ों का ये फ़ायदा भी होता है। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आंकड़े क्या होते हैं ये आपको अच्छे से समझ आ गया होगा। ओके, अब देखो आंकड़े हमारे पास होते हैं तो इनका अलग-अलग तरीके से निरूपण भी होता है। इनको भाई दर्शाना पड़ता है ना कि आंकड़े किसी ने इकट्ठा किए तो कुछ तो करके लिखेंगे, कहीं तो लिखेंगे उस चीज़ को और किसी को बताएंगे कि भाई ये मैंने आंकड़े इकट्ठे किए हैं। तो आंकड़े इकट्ठे करने का जो सबसे सिंपल तरीका है वो आपने ये देखा होगा कि एक टेबल ये बना दी और यहाँ पर एक तरफ मान लो कि मान लो कि अलग-अलग कक्षा के विद्यार्थियों को ये कहा गया कि भाई तुम तुम्हें पेड़ लगाने हैं, तो बच्चे फिर पेड़ लगाते हैं। तो यहाँ पे अगर मैं ये लिखूं कि ये कक्षा है और ये पेड़ों की संख्या है कि कितने पेड़ वो लगा रहे हैं। यहाँ पे कक्षा छः, सात, कक्षा आठ, कक्षा नौ, और फिर यहाँ पे मैं लिखता हूँ कि कक्षा छः के बच्चों ने तीस पेड़ लगाए, कक्षा सात के बच्चों ने केवल पंद्रह पेड़ लगाए, कक्षा आठ के बच्चों ने चालीस पेड़ लगाए, कक्षा नौ के बच्चों ने पैंतालीस पेड़ लगाए।
कुल पेड़ कितने लगे ये भी हम यहाँ पे लास्ट में लिख सकते हैं। तो ये आंकड़ों को दर्शाने का सबसे बेसिक तरीका है। ये सिंपल हम तालिका बना सकते हैं, ये टेबल बना सकते हैं। तो ये भी जो मैंने लिखा है ये मैंने आंकड़ों को दर्शाया है। लेकिन आंकड़ों को दर्शाने के और भी, आंकड़ों को निरूपित करने के और भी तरीके होते हैं। उनमें एक तरीका है चित्रालेख। चित्र यानी पिक्चर, तो इसको इंग्लिश में पिक्टोग्राफ कहते हैं। तो जो मैंने यहाँ पर लिखा है, यहाँ पर ये जो लिखा है, अब मैं उसको चित्रालेख करके यहाँ पे आपको दिखाता हूँ कि हम कैसे बना सकते हैं। तो मान लीजिए कि एक पेड़, एक पेड़ मैंने जो बना रखा है ना छोटा सा, ये यहाँ पे पेड़ बना रखा है, ये एक, ये दस पेड़ बताता है। तो ये दस पेड़ है, ये भी दस है, ये भी दस है। तो ऐसे करके हम चित्रालेख करके भी बना सकते। तो यहाँ पे अब किस तरह से निरूपित करते हैं आप देख सकते हैं। कक्षा छः, इसके आगे तीन पेड़ बने हैं, तो कितने पेड़ उन्होंने लगाए? तो एक पेड़, अगर एक पेड़ मैंने बना रखा है, दस पेड़ दर्शाते हैं, तो दस ये हुए, फिर दस ये हुए, दस ये हुए, टोटल कितने हो गए? तीस पेड़। तो कक्षा छः के बच्चों ने तीस पेड़ लगाए। ये आधा पेड़ बना हुआ है तो ये पाँच पेड़ दर्शा रहा है, ठीक है। तो दस ये हो गए, पाँच ये हो गए, तो कक्षा सात के बच्चों ने पंद्रह पेड़ लगाए। अब ये बताओ ये कितने हैं? ये चालीस पेड़ हैं। तो कक्षा आठ के बच्चों ने चालीस पेड़ लगाए और कक्षा नौ के बच्चों ने चालीस और आधा पेड़ ये यानी पाँच और पैंतालीस पेड़ ये बनाए, लगाए। तो ये हमने चित्रालेख बनाया है। तो जो जानकारी हमने सिंपल साधारण सी तालिका में ये लिखी थी, इसको हम चित्रालेख करके भी दर्शा सकते हैं, ये आप समझ गए होंगे, है ना। अब देखो यहाँ से हम कुछ निष्कर्ष भी निकाल सकते हैं। तो अगर मान लो कि यहाँ पर आपको लिखना है कि इससे निष्कर्ष क्या निकलता है, तो वो भी वो भी आप लिख सकते हैं कि इससे निष्कर्ष ये निकला। जैसे कक्षा सात के बच्चों ने भाई सबसे कम पेड़ लगाए, इन बच्चों ने सबसे कम पेड़ लगाए, तो इन बच्चों को अब डांट पड़ेगी कि तुमने इतने कम पेड़ क्यों लगाए। कक्षा नौ के बच्चों ने सबसे अधिक पेड़ लगाए, तो इनको इनाम मिलेगा, शाबाशी मिलेगी कि हाँ भाई अच्छी बात है, तुमने सबसे ज़्यादा पेड़ लगाए। इस तरह से तो ये हम आ, ये तुलना कर सकते हैं हम कि किस कक्षा के बच्चों ने कितने पेड़ लगाए। तो ये हम ये ही अध्ययन करना हो गया, ये जो हम निष्कर्ष निकाल रहे हैं ये अध्ययन करना हो गया कि हम इसका अध्ययन कर रहे हैं, देख के समझ रहे हैं कि हाँ भाई कितने, कि क्या क्या है इस, इस आलेख में क्या क्या है। तो अब आपको समझ आ गया कि चित्रालेख क्या होता है। अब इसके बाद है दंड आलेख, बार ग्राफ जिसे कहते हैं। तो यहाँ पे जो ऊपर बना है उसी को मैंने दंड आलेख में दर्शा रखा है। तो अब आप समझ गए ना कि सेम जो ये आंकड़े हमने ऐसे लिखे हैं, इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं और इसको हम ऐसे करके भी दर्शा सकते हैं।
तो अब कैसे बनाते हैं ये? तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो ये वाली लाइन है, यहाँ पर है पेड़ों की संख्या और यहाँ पे कक्षा है। तो पेड़, अब देखो ये नंबर जो है ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये नंबर की नंबर हम किस तरह से लिखें, नंबर कैसे लिखते हैं देखो ध्यान से समझो बच्चों इस बात को। हमें यहाँ पर इन नंबरों को देखना होता है या फिर यहाँ पर इन नंबरों को देखना होता है, यही तो है तीस, पंद्रह, चालीस, पैंतालीस। तो यहाँ पर भी उसी तरह से हम बनाएंगे। अब यहाँ पे पाँच, दस, पंद्रह, बीस करके नहीं बनाएंगे, क्योंकि पाँच, दस, पंद्रह, बीस करके अगर बनाए हम तो, तो बहुत आगे पहुँच जाएगा ना। तो दस, बीस, तीस, चालीस करके बनाएंगे ताकि जो जितने इसमें हैं, सबसे बड़ा इसमें पैंतालीस है, पैंतालीस तक कवर होना चाहिए। तो पचास तक भी काफ़ी था, फिर भी हमने साठ तक लिख दिया है, ठीक है। और यहाँ पर एक कक्षा है। अब कक्षा छः देखो, कक्षा छः के बच्चे जो हैं, कक्षा छः के बच्चों ने कितने पेड़ लगाए? तीस पेड़ लगाए। तो आप ये देखा यहाँ पर अगर मैं इसको हटाऊं तो यहाँ पर कैसे बनेगा ये, इसको हम ऐसे बना देंगे। कक्षा छः के बच्चों ने तीस पेड़ लगाए। कक्षा सात के बच्चों ने कितने पेड़ लगाए? अब ये देखो, ये यहाँ तक पंद्रह पेड़ लगाए ना, तो यहाँ तक आएगा, ये आधा तक आएगा, है ना। अगर आप देख रहे होंगे तो दस ये है, बीस ये है और बिल्कुल बीच में ये है, इस तरह से पंद्रह, यानी इन्होंने पंद्रह पेड़ लगाए। कक्षा आठ के बच्चों ने कितने पेड़ लगाए? कक्षा आठ के बच्चों ने यहाँ पर आप देखें अगर तो चालीस पेड़ लगाए, है ना। तो इस तरह से हम ये बना सकते हैं। कक्षा नौ के बच्चों ने तो ये चालीस और पैंतालीस के बीच में है, कितने पेड़ लगाए? पैंतालीस पेड़ लगाए। तो इस तरह से हम ये तीस था, लिखते नहीं हैं, ये सब नहीं लिखना है, बस मैं आपको समझा रहा हूँ। और ये है दंड आलेख, है ना। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको समझ आ गया होगा कि दंड आलेख कैसे बनाएं। ओके, अब यहाँ पर एक काम करते हैं, हम एक और कॉलम यहाँ पर बनाते हैं। ये जो यहाँ पर ये हैं, थोड़ा इधर खिसका के, और एक और कॉलम बनाते हैं और यहाँ पे चालीस, पचास, चालीस, तीस, इस तरह से हमने ये लिख दिए हैं। ये क्या है मैं आपको बताता हूँ। तो यहाँ पर क्या है कि हम ये लिख सकते हैं कि भाई पिछले साल यानी 2021 और 2022 वाला जो साल था उसमें बच्चों ने इतने पेड़ लगाए, 2022 और 2023 का जो साल था उसमें बच्चों ने इतने पेड़ लगाए, है ना। कक्षा छः के बच्चों ने 2021-22 का जो सत्र था उसमें 30 पेड़ लगाए, उसके बाद 2022-23 का जो सत्र था उसमें 40 पेड़ लगाए। कक्षा सात के बच्चे उन्होंने 15 पेड़ लगाए 2021-22 में, फिर 2022-23 के जो बच्चे हैं उन्होंने 50 पेड़ लगाए।
तो इस तरह से। अब इसको अगर हमें दर्शाना हो तो कैसे दर्शाएं? तो यहाँ पर आप देख रहे होंगे कि दो प्रकार के आंकड़े हमारे पास हो गए हैं। भाई एक आंकड़ा होता तो उसको दंड आलेख चित्रालेख में बना दो। अब ये दो प्रकार के हैं, दो साल के आंकड़े हैं। तो जब हमारे पास ये होता है तो इसको हम डबल बार ग्राफ यानी द्विदंड आलेख में दर्शाते हैं, और वो ये है। ओके, तो यहाँ पर देखो, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हर एक क्लास के लिए दो साल के बने हैं। तो 2021-2022 का सत्र ये है और 2022-23 का सत्र ये है। तो कक्षा छः के बच्चों ने 30 पेड़ लगाए 2021-22 में। यहाँ पर मेंशन है, जो ब्लू कलर में है वो 21-22 का है, जो ब्लैक कलर में है वो 2022-2023 का है। तो कक्षा छः के बच्चों ने 2022-23 में 40 पेड़ लगाए। फिर कक्षा सात के बच्चों की बात करते हैं। इन्होंने, आपको याद है, सबसे कम पेड़ लगाए थे, इन्होंने 15 पेड़ लगाए थे 2021-22 में, लेकिन 2022-23 में इन्होंने कमाल कर दिया, 50 पेड़ लगाए। फिर अब इसमें कक्षा आठ के बच्चे, तो 2021-22 में 40 पेड़, 2022-23 में भी 40 पेड़ इन्होंने एक जैसा ही लगाए, ठीक है। और फिर यहाँ पे जो कक्षा नौ के बच्चे हैं उन्होंने 50 पेड़ तो लगाए, 45 पेड़ 2021-22 में, और 30 पेड़ लगाए 2022-23 में। तो इन्होंने, इनकी जो परफॉर्मेंस है वो कम हो गई है। तो यहाँ देख के हम क्या-क्या निष्कर्ष निकाल सकते हैं। यहाँ देख के हम ये बता सकते हैं कि कक्षा सात के बच्चों ने बहुत कमाल का परफॉर्मेंस किया है अगले साल, यानी उन्होंने पिछले साल के मुकाबले इस साल कक्षा सात के बच्चों ने काफ़ी ज़्यादा पेड़ लगाए, बहुत अच्छी बात है। कक्षा नौ के बच्चों ने इस साल, इस बार ही जो नौ के बच्चे, कक्षा नौ के बच्चे उन्होंने लापरवाही की। पिछले साल के नौ के बच्चों ने, कक्षा नौ के बच्चों ने पैंतालीस पेड़ लगाए थे, इस बार मात्र तीस पेड़ लगे हैं, तो यानी इन्होंने कम कर दिया है। तो इस तरह से हम ये अध्ययन करते हैं। कक्षा आठ के बच्चे इस बार जो कक्ष, पिछले साल जो कक्षा आठ के बच्चे थे उन्होंने भी चालीस पेड़ लगाए, इस बार वालों ने भी चालीस पेड़ लगाए, यानी ये बराबर उनकी परफॉर्मेंस रही है, ठीक है ना। तो इस तरह से हम अध्ययन करते हैं, और जब हमारे पास ये दो प्रकार के आंकड़े होते हैं तो उनको हम द्विदंड आलेख, डबल बार ग्राफ में इस तरह से रखते हैं। तो ये बनता कैसे है अब आपको समझ आ गया। और इसके बाद, इसके बाद ये क्वेश्चंस हैं, और यहाँ पर लिखा है प्रयास कीजिए। देखो ये एक्सरसाइज के प्रश्नावली के प्रश्न नहीं है, लेकिन उससे पहले जो क्वेश्चंस होते हैं, और ये देखो ये करने ज़रूर होते हैं, क्योंकि यहाँ से इनको करके पता चलता है कि हाँ भाई आपको चीज़ें समझ आ रही हैं। तो इन क्वेश्चंस को यहाँ पर हम करेंगे, बल्कि question number one, question number two को मैं करूँगा, क्वेश्चन नंबर थ्री जो है ये आप स्वयं से करना।
और यहाँ पर हमें क्या करना है कि ये जो आंकड़े यहाँ पर दिए हैं, ठीक है, ये ये सभी आंकड़े लिखे हैं, इनको हमें उपयुक्त आलेख बनाकर निरूपित करना है। तो एक काम करते हैं, अब अब आप मुझे बताओ कि किस प्रकार का आलेख बनेगा। जो क्वेश्चन नंबर वन है, इसमें तो बनेगा दंड आलेख। क्वेश्चन नंबर वन में जो हमने ये वाला बनाया था, क्योंकि इसमें एक ही प्रकार के आंकड़े आपको दिख रहे हैं क्वेश्चन नंबर एक में, एक ही प्रकार के आंकड़े हैं, बेची गई घड़ियों की संख्या और ये महीने। लेकिन क्वेश्चन नंबर टू में अगर आप देखें तो इसमें दो आंकड़े हैं, दो प्रकार के आंकड़े हैं। पैदल चलने वालों की अलग संख्या है, साइकिल चलाने वालों की अलग संख्या है। तो इसमें कौन कौन सा बनेगा? इसमें ये बनेगा द्विदंड आलेख बनेगा क्वेश्चन नंबर टू के लिए। ओके, और क्वेश्चन नंबर थ्री में भी द्विदंड आलेख बनेगा। तो मैं यहाँ पर question number one and question number two करता हूँ, ठीक है। क्वेश्चन नंबर वन है, यहाँ पर देखो मंथ लिखे हैं, महीने लिखे हैं, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, और उन महीनों में बेची गई घड़ियों की संख्या लिखी है कि कितनी घड़ियाँ बेची गई हैं। ओके, तो हम इसका आलेख, कौन सा आलेख बनाना है हमें? दंड आलेख बनाना है। वैसे हम चित्रालेख भी बना सकते हैं इसका, लेकिन चलो दंड आलेख बनाते हैं। तो सबसे पहले हम इस तरह से ये बना देते हैं, इस तरह से ग्राफ हम बनाएंगे, ग्राफ पेपर टाइप का। और अब इसमें हम सबसे पहले देखो, हम ये जो ऊर्ध्वाधर वाली जो खड़ी लाइन है, यहाँ पे हम ये जो हज़ार, पंद्रह सौ, पंद्रह सौ, दो हज़ार, पच्चीस सौ, पंद्रह सौ, इनको निरूपित करेंगे। तो इन नंबर को यहाँ पर लिखेंगे। और जो ये जो हॉरिजॉन्टल लाइन है, जो लेटी हुई लाइन है, उसमें मंथ आएंगे जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर के, ठीक है। ओके, यहाँ पर आपको ध्यान में रखना है कि जो ये हज़ार, पंद्रह सौ, पंद्रह सौ, दो हज़ार, पच्चीस सौ, पंद्रह सौ, ये ये इनमें सबसे बड़ी संख्या है पच्चीस सौ। तो यानी अगर हम पाँच पाँच सौ करके बनाएंगे तो काम बन जाएगा। तो पाँच सौ, हज़ार, पंद्रह सौ, दो हज़ार, पच्चीस सौ, तो पाँच में ही काम हो जाएगा, है ना। यहाँ पर हज़ार, दो हज़ार, तीन हज़ार बनाने की ज़रूरत नहीं है, बहुत छोटा छोटा बन जाएगा। तो बेस्ट है पाँच पाँच सौ करके हम यहाँ पर बनाएंगे। तो पाँच सौ, हज़ार, पंद्रह सौ, दो हज़ार, पच्चीस सौ, तीन हज़ार, ये ठीक है। और ये क्या है? ये है बेची गई घड़ियों की संख्या। क्लियर हो गया। अब जुलाई के महीने हज़ार, तो देखो हज़ार आ रहा है यहाँ पर, तो हज़ार यहाँ पर आ रहा है, तो यहाँ तक हम एक बार बनाएंगे तो ये बन गया है हज़ार तक का, ठीक है ना। ये किस महीने का है? जुलाई के महीने का। उसके बाद फिर अगस्त के महीने पंद्रह सौ, तो पंद्रह सौ ये है, तो यहाँ तक आएगा, तो ये आया यहाँ तक अगस्त के महीने। सितंबर का भी पंद्रह सौ है, तो ये भी सेम साइज़ का बनेगा।
अक्टूबर में 2000 है तो 2000 जो है वो यहाँ तक आएगा, तो 2000 ये बना, ठीक है, अक्टूबर के महीने। फिर नवंबर में 2500 है तो 2500 और ऊपर ये बनेगा, तो ये यहाँ तक बना नवंबर के महीना। और अब है दिसंबर, दिसंबर में ये 1500, तो 1500 तक का बनेगा, ये बन गया 1500 तक का, और ये दिसंबर के महीने का था। तो ये हमने दंड आलेख इसका बना दिया है। क्लियर? यहाँ पे हमारे पास ये सेकंड क्वेश्चन है। तो यहाँ पे देखो ये कहा गया है कि कुछ बच्चे हैं जिनको पैदल चलना पसंद है और कुछ बच्चे जिनको साइकिल चलाना पसंद है, और वो तीन स्कूलों का सर्वे किया उन्होंने, सर्वे के बाद आंकड़े इकट्ठे किए तो ये पाया कि जो स्कूल ए है उसमें 40 बच्चों को पैदल चलना पसंद है, आप देख सकते हैं, और 45 बच्चों को साइकिल चलाना पसंद है। ऐसे स्कूल बी के 55 बच्चों को पैदल चलना पसंद है, 25 बच्चों को साइकिल चलाना पसंद है, और स्कूल सी में 15 बच्चों को पैदल चलना पसंद है और 35 बच्चों को साइकिल चलाना पसंद है। तो ये हमने दर्शाना है। तो क्लियरली आपको ये समझ आ रहा होगा कि हम इसको द्विदंड आलेख में, यानी दो दंड का जो आलेख होता है वो वो हम यहाँ पर बनाएंगे। ठीक है, तो चलिए बनाते हैं। तो सबसे पहले हम ये बना देंगे, और यहाँ पर जो ये ऊर्ध्वाधर वाली वर्टिकल जो लाइन है इस पे हम संख्याएं लिखेंगे। तो देखो किस तरह से नंबरिंग देंगे, पाँच, दस, पंद्रह, बीस, पच्चीस, तीस करके लिखेंगे या दस, बीस, तीस, चालीस करके लिखेंगे। तो सबसे बड़ा नंबर यहाँ पर है पचपन। पचपन जो है अगर हम पाँच, दस, पंद्रह, बीस करके जाएंगे तो पचपन सोचो कहाँ पहुँच जाएगा, है ना। उसके लिए तो ग्यारह बारह लाइन तक हमें जाना पड़ेगा। इसीलिए बढ़िया है कि दस, बीस, तीस, चालीस करके लगाओ। तो यहाँ पे दस, बीस, तीस, चालीस करके हम ये नंबरिंग देंगे, और ये क्या है, बच्चों की संख्या है। ठीक है, और जो ये वाली लाइन है इसमें तीन school, school A, school B, school C के लिए हम यहाँ पे ये ये स्कूल ए, स्कूल बी और स्कूल सी। इतना क्लियर है? ओके। और अब हम इसका, अब हम आलेख बनाएंगे। तो सबसे पहले पैदल चलने वाले बच्चे जो हैं उनके बारे में लिखते हैं। तो स्कूल ए के 40 बच्चे जो हैं वो पैदल चलते हैं। तो स्कूल ए के 40 बच्चे पैदल चलते हैं, तो 40 बच्चे यानी यहाँ तक आएगा, तो ये हो गया है। ठीक है, स्कूल बी के 55 बच्चे पैदल जाते हैं, तो 55 आएगा 50 और 60 के बिल्कुल बीच में, तो ये हो गया। स्कूल सी के 15 बच्चे जाते हैं, तो 15 बच्चे 10 और 15 के बीच में आएगा, 10 और 20 के बीच में आएगा ये 15। तो स्कूल सी के 15 बच्चे पैदल चलते हैं, पैदल चलना उन्हें पसंद है। यहाँ तक ठीक है। और अब साइकिल चलाना कितने बच्चों को पसंद है? स्कूल ए के 45 बच्चों को पसंद है। तो आ, हम यहाँ पर दूसरा कलर यूज़ कर सकते हैं या फिर आ, एक ही कलर में देखो, अगर आप पेंसिल से बनाओगे तो आप बीच में ऐसी लाइन खींच सकते हो, जैसे पैंतालीस तो आएगा चालीस और पचास के बीच में, यानी ये। लेकिन इनको अलग दिखाने के लिए आप ये खींच सकते हो बीच में, समझ गए आप। अब स्कूल बी में पच्चीस बच्चों को साइकिल चलाना पसंद है, तो स्कूल बी में पच्चीस, तो पच्चीस आएगा बीस और तीस के बीच में। तो ये हुआ और इनके बीच में हम ये भर देंगे ताकि दोनों अलग दिखें। और स्कूल जो सी है इसमें पैंतीस, पैंतीस आएगा तीस और चालीस के बीच में, यानी यहाँ तक बनेगा, ठीक है। इसके बीच में ये हम भर देंगे, ओके। अलग से हम ये लिख देंगे क्योंकि यहाँ पर हमें ये भी बताना है कि कौन सा किस टाइप का है। तो ये इस तरह का जो है ये है पैदल चलने वालों का, और ये जो बना है ये किन का है, साइकिल चलाने वाले बच्चों का ग्राफ, ठीक है। और ये बन चुका है ग्राफ। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको समझ आ गया होगा कि कैसे हम द्विदंड आलेख, इसका नाम है द्विदंड आलेख, ये कैसे बनाते हैं, ठीक, क्लियर, ऑलराइट। और अब हम बढ़ते हैं सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक पे, जिसको समझने में स्टूडेंट्स को थोड़ा कंफ्यूजन होती है, वो है पाई चार्ट यानी वृत्त आलेख। दोनों बात एक ही, आप वृत्त आलेख बोलो या आप पाई चार्ट बोलो। सबसे पहली बात तो यह है कि पाई का क्या मतलब है। देखो, पाई एक खाने की डिश होती है ये, तो ये इस तरह से सर्कुलर इसका शेप होता है, वृत्त की तरह शेप होता है, इसलिए ये जो हम चार्ट बनाते हैं ये भी इसी आकार का बनाते हैं, वृत्ताकार, तो इसलिए हम इसको पाई चार्ट बोल देते हैं। और जैसे पाई में ऐसी स्लाइसेस कटी होती हैं, ऐसे भी ही हम वृत्त में स्लाइस का ऐसे काटते हैं और इसके बाद अलग-अलग जो हिस्से हैं वो अलग-अलग चीज़ों को दर्शाते हैं। अब यहाँ पे तो आप देख सकते हैं कि जो ये स्लाइस कटे हुए हैं ये इक्वल कटे हुए हैं, लेकिन मान लो कि एक ऑफिस में ऐसा मैनेजर ऐसा कहता है अपने जो उसके अंडर में लोग काम कर रहे हैं कि जो सबसे ज़्यादा काम करेगा उसको सबसे बड़ा हिस्सा मिलेगा इस पाई का। तो उसके बाद मान लो कि कोई मिस्टर ए है, अमित ले लेते हैं, उसको इतना हिस्सा मिलता है पाई का। एक कोई मिस्टर बी है उनको इतना हिस्सा मिलता है, जो मिस्टर सी हैं उनको इतना हिस्सा मिलता है और मिस्टर डी हैं उनको इतना हिस्सा मिलता है। तो अब आप देख के ही बता सकते हैं कि सबसे ज़्यादा काम किसने किया। सबसे ज़्यादा काम अमित ने किया, मिस्टर ए ने किया, तो उनको सबसे बड़ा हिस्सा मिला पाई का। सबसे कम काम किसने किया आप देख के ही बता सकते हैं, इसमें जबकि लिखा भी नहीं कि कितना काम किया गया है, लेकिन आप ये देख के ही बता सकते हैं कि सबसे कम काम तो भाई डी ने किया होगा। तो ऐसे ही स्लाइस करते हैं जब हम पाई चार्ट बनाते हैं। तो यहाँ पे एक उदाहरण है, इस तरह से बनता है पाई चार्ट। ये पूरा गोल सर्कल होता है, ये जो पूरा सर्कल होता है इसको हम कहते हैं संपूर्ण, यह है संपूर्ण। और जो इसमें छोटे-छोटे ये टुकड़े बने हैं, जो ये पाई के टुकड़े हैं, ये है त्रिज्यखंड।
तो इनको हम अलग-अलग त्रिज्यखंड कहते हैं। तो इस पाई चार्ट पे क्या दर्शाया गया है? इस पाई चार्ट में किसी व्यक्ति की जो संपूर्ण उसकी आय है उसका अलग-अलग हिस्सा इसमें दर्शाया गया है कि जो उसकी इनकम है, उसको जो तनख्वाह मिलती है वो कहाँ-कहाँ खर्च होती है। तो अब जबकि यहाँ पे लिखा नहीं कि कितना रुपये कहाँ खर्च हुआ है, लेकिन ये पाई कटा हुआ है, तो आप देख के ही बता सकते हैं कि घर की ईएमआई में सबसे ज़्यादा पैसा खर्च होता है, सबसे कम पैसा खर्च होता है मनोरंजन में। ये मनोरंजन है यहाँ पे लिखा हुआ। तो घर की ईएमआई में ये खर्चा हुआ, राशन में इतना खर्चा हुआ, मनोरंजन में इतना खर्चा हुआ, ये बचत है और ये मिक्स खर्चे हैं। तो सबसे ज़्यादा खर्चा कहाँ हुआ? तो जबकि यहाँ पे नंबर नहीं लिखे हुए हैं, लेकिन आप देख के ही बता सकते हैं कि सबसे ज़्यादा खर्चा घर की ईएमआई में होता है, सबसे कम खर्चा होता है मनोरंजन वाली चीज़ों में। तो ये है, तो इस तरह से बनता है पाई चार्ट। अब यहाँ पे आप नंबर लिख सकते हैं और आप प्रतिशत भी लिख सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर जो व्यक्ति है उसकी जो भी, मान लो कि उनको बीस हज़ार रुपये की तनख्वाह मिलती है, बीस हज़ार रुपये उनकी सैलरी है, आठ हज़ार रुपये घर की ईएमआई में खर्च होते हैं, पाँच हज़ार रुपये राशन में खर्च होते हैं, हज़ार रुपये मनोरंजन, चार हज़ार रुपये बचत है और दो हज़ार रुपये मिक्स खर्चे हैं। तो यहाँ पे टोटल अगर आप देखें आठ पाँच तेरह, एक चौदह, चार अठारह, दो बीस, बीस हज़ार रुपये इस तरह से बंट गए हैं। तो ये हम यहाँ पे नंबर लिखते हैं और साथ में हम प्रतिशत भी यहाँ पे लिख सकते हैं। तो हम ये भी लिख सकते हैं कि घर की ईएमआई में चालीस प्रतिशत खर्चा हुआ, जितना भी तनख्वाह थी उसकी चालीस प्रतिशत घर की ईएमआई में खर्च हुआ। उसके बाद ये जो राशन है इसमें पच्चीस प्रतिशत खर्चा हुआ। फिर उसके बाद पाँच प्रतिशत मनोरंजन में खर्चा हुआ, बीस प्रतिशत बचत हुई और दस प्रतिशत के मिक्स खर्चे हैं। तो ये हम प्रतिशत में भी लिख सकते हैं और नंबर भी लिख सकते हैं। समझ आ रही है आपको बात? तो सबसे पहले तो आपको ये सीखना है कि हम नंबर से प्रतिशत कैसे निकालें और प्रतिशत से नंबर कैसे निकालें। तो सबसे पहले आप ये सीखो यहाँ पे, ठीक है। तो मान लो कि प्रतिशत यहाँ पर नहीं लिखा हुआ है, केवल नंबर लिखे हैं और आपको प्रतिशत निकालना है, तो कैसे निकालेंगे? तो एक एक करके सबको लेते हैं। सबसे पहले घर की ईएमआई। घर की जो ईएमआई है उस पर खर्चा होता है आठ हज़ार रुपये, आठ हज़ार रुपये खर्चा होता है, ठीक है। तो ये कितना प्रतिशत है? तो हम क्या करेंगे, ध्यान से समझो। जो संपूर्ण है यानी टोटल जो कुल आय है वो है बीस हज़ार रुपये।
ईएमआई में खर्चा होता है आठ हज़ार रुपये। तो अगर हम इसको प्रतिशत में बदलें तो हम क्या करेंगे कि जितना ईएमआई में खर्चा है उसको संपूर्ण से भाग दे दो। बीस हज़ार से हमने भाग दे दिया। अब यहाँ पे दो तरह के रिजल्ट आते हैं, ध्यान से समझो इस बात को। अगर हम इसको ये काटते हैं, तीन ज़ीरो से ये कटा, चार दूने आठ, चार पंचे बीस, कितना आया? दो बटे पाँच। तो हम इसको दो बटे पाँच भाग कह सकते हैं। तो या तो इसको कहो कि यह है दो बटे पाँच भाग, और अगर हमें प्रतिशत में इसको लिखना है तो फिर हम क्या करते हैं, इसी चीज़ को अगर हमें प्रतिशत में लिखना है, यानी अगर मैं यहाँ से इसको हटा दूं और प्रतिशत में लिखना चाहूँ तो ये हो जाएगा आठ हज़ार बटे बीस हज़ार और इसमें हम सौ का गुणा कर देंगे। तो ये तीन ज़ीरो से तीन ज़ीरो कटा, बीस पच्चीस सौ और पाँच अठे चालीस, चालीस प्रतिशत। तो ये हो जाएगा चालीस प्रतिशत। तो इस तरह से हम भाग भी निकाल सकते हैं, प्रतिशत भी निकाल सकते हैं। अब राशन की बात करते हैं। अब आप मेरे साथ सॉल्व करो, मेरे लिखने से पहले आप बताओ कि राशन में जो खर्चा आया है वो कितना भाग है और अगर प्रतिशत में निकालें तो कितना है। तो यहाँ पे सबसे पहले तो बात करते हैं कि कितना भाग है। तो पाँच हज़ार को हम संपूर्ण से भाग देंगे, यानी बीस हज़ार से हमने भाग दिया, तीन ज़ीरो से तीन ज़ीरो कटे और ये एक और ये चार, एक बटे चार। तो एक बटे चार भाग राशन में खर्च हुआ है। तो अगर हमें भाग में लिखना हो, भाग यानी हिस्सा कह सकते हैं, तो एक चौथाई एक बटे चार राशन में खर्च होता है। लेकिन अगर हमें इसकी जगह पे प्रतिशत में लिखना है तो हम क्या करेंगे, वैसे ही हमें करना है, बस सौ से इसमें गुणा कर देना है। तो ये तीन ज़ीरो से तीन ज़ीरो कटा, पाँच चौको बीस, चार से कटेगा पच्चीस बार जाएगा और ये हुआ पच्चीस प्रतिशत। तो यहाँ पे आप प्रतिशत लिख सकते हैं पच्चीस प्रतिशत, ठीक है। और ऐसे आप ये बाकी निकाल सकते हैं। तो इस तरह से हम प्रतिशत निकालते हैं। अब मैं आपको ये बताता हूँ कि अगर हमारे पास पहले से ही प्रतिशत हो तो हम ये संख्याएं कैसे निकालें। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जो व्यक्ति के खर्चे हैं उनकी जो आय का पूरा जिस तरह से बंटी हुई है वो यहाँ पे मैंने प्रतिशत में लिखा है। तो प्रतिशत में अगर केवल प्रतिशत है, कोई भी संख्या हमारे पास नहीं है, तो आप ये नहीं बता सकते हैं कि कितना रुपए एग्जैक्टली खर्चा हुआ है। लेकिन हाँ, आप ये देख के तो बता सकते हैं ना कि किस चीज़ में ज़्यादा खर्चा हुआ है, किस चीज़ में कम खर्चा हुआ है। लेकिन अगर आपको ये संख्या में बताना हो तो आपके पास एक संपूर्ण आय ज़रूर दी होगी कि उस व्यक्ति की जो आय है वो है बीस हज़ार रुपये।
और अब ये बताओ कि राशन में कितना खर्चा होता है। तो अब हम कैसे निकालेंगे कि अगर हमें राशन में खर्चा निकालना हो तो राशन में खर्चा क्या होगा? भाई कुल आय का कितना प्रतिशत खर्चा होता है राशन में? कुल आय का 25 प्रतिशत खर्च होता है। तो हम क्या करेंगे कि इसकी जगह पे गुणा कर देंगे और 25 बटे सौ लिख देंगे हम, और ये कटा और ये आ जाएगा एक हज़ार, ठीक है ना। तो पच्चीस नहीं, यह आया पाँच हज़ार, पच्चीस दूनी पचास, पाँच हज़ार। तो पाँच हज़ार रुपये ये आ जाएगा कि पाँच हज़ार रुपये राशन में खर्चा आया है। अगर ये लिखा हो, ये आई मीन अगर आपको निकालना हो कि मनोरंजन में कितना खर्चा होता है, तो अब आप निकालो, आप मेरे साथ निकालो कि मनोरंजन में कितना खर्चा होता है। तो मनोरंजन में होता है बीस हज़ार रुपये जो उनकी आय है उसका पाँच प्रतिशत, यानी बीस हज़ार में पाँच बटे सौ का हम गुणा करेंगे, दो ज़ीरो से दो ज़ीरो कटा और ये एक हज़ार आ चुका है। तो एक हज़ार रुपये खर्चा होता है मनोरंजन में। और इस तरह से आप हर एक चीज़ का निकाल सकते हैं। हो सकता है कि केवल भाग दिया हो कि बचत जो है वो है एक बटे पाँच भाग, तो बचत कितनी है? तो एक बटे पाँच भाग बिल्कुल किसकी? आय का एक बटे पाँच कर देंगे हम, यानी जो आय है उसमें एक बटे पाँच का गुणा कर देंगे तो ये आ जाएगा चार हज़ार। तो इस तरह से यहाँ पे हम लिख सकते हैं चार हज़ार। तो अगर प्रतिशत में दिया हो तो इस तरह से कर देंगे, आपने देखा। और अगर भाग में दिया हो कि इतना भाग खर्चा होता है तो ये कर देंगे इस तरह से। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि अभी तक आपको सब कुछ एक एक चीज़ समझ आ गई होगी। अब मैं आपको बताता हूँ कि पाई चार्ट को हम बनाएं कैसे, पाई चार्ट ड्रॉ कैसे करें अगर हमारे पास इस तरह से कोई आंकड़े दिए हैं और इससे हमें पाई चार्ट बनाना है तो पाई चार्ट बनेगा कैसे। और ये क्वेश्चन मैंने आपकी बुक से ही लिया है, तो आपकी बुक में एक पाई चार्ट है, एनसीईआरटी की बुक में ये पाई चार्ट है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि एक दिन में एक बच्चे द्वारा व्यतीत किया गया समय, तो जो अलग-अलग गतिविधियां हैं उनमें अलग-अलग समय खर्च होता है। सोने में आठ घंटे खर्च हो रहे हैं, गृह कार्य में चार घंटे और इस तरह से अन्य में तीन, खेल में तीन, स्कूल में छः घंटे खर्च होते हैं। कुल समय चौबीस घंटे होता है पूरे दिन भर में, ये आप जानते हैं। और अगर हमें ये पाई चार्ट बनाना हो, मान लो कि ये नहीं है पाई चार्ट और हमें ये बनाना है, तो हम कैसे बनाएं? पहली बात तो ये कि ये पाई चार्ट भी सही से बना हुआ नहीं है। जब हम बनाएंगे तो आपको पता चलेगा कि इसमें गलती है, ये पाई चार्ट एकदम अच्छे से नहीं है बना हुआ। हम एकदम बड़ी अच्छे से बनाएंगे। ओके, तो पाई चार्ट बनाने में जो सबसे इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है वो है कोण।
क्या कहा मैंने? कोण। तो आप ये देख सकते हैं कि जो अलग-अलग त्रिज्यखंड यहाँ पर हैं, अलग-अलग सेक्टर ये हैं, इनके कोण होते हैं। यानी एक इसका कुछ कोण है, जैसे ये 120 अंश है, उसके बाद ये 60 अंश का है। जो भी अंश जितने हैं, मैं अभी आपको बताऊंगा कि कितने कितने अंश के हम बनाएंगे। और फिर ये, तो ये सब कोण हमें बनाने होते हैं। तो उसके लिए हमें अलग-अलग के कोण चाहिए कि सोना जो है वो कितने कोण में आ रहा है, गृह कार्य कितने कोण में आ रहा है। अलग-अलग के हमें सबसे पहले तो क्या निकालने हैं, कोण निकालने हैं। ठीक है, तो my dear, ये जो पूरा सर्कल है, पूरा का पूरा वृत्त कितने अंश का होता है? 360 अंश का होता है। तो ये जो अलग-अलग बटे हुए हैं, ये 360 के ही हिस्से हैं। तो 360 को ही हमें बांटना है। ठीक है, तो ये जो टेबल है इसी में ही हम एक और कॉलम बना के कोण यहाँ पर लिखेंगे। तो सबसे पहले जो सोने की गतिविधि है उसमें कितना कोण बनेगा, तो उसके लिए हम क्या करेंगे कि जो ये यहाँ पर 8 घंटे इसमें खर्च होते हैं और कुल समय क्या होता है, 24 घंटे होते हैं ना, तो 24 से हम भाग देंगे और 360 का गुणा कर देंगे। तो ये कटेगा, ये तीन बार जाएगा, तीन से ये कटा, 120 अंश आ चुका है। ठीक है, अब इसके बाद गृह कार्य में 4 घंटे खर्च होते हैं और कुल समय है 24 घंटे, इसमें भी 360 का गुणा करेंगे तो ये कटा चार छः के चौबीस, छः से भाग देंगे तो ये 60 अंश आएगा। अन्य में 3 घंटे खर्च होते हैं, कुल 24 है, इसमें भी 360 का गुणा करेंगे तो ये कटा 8 और ये आ जाएगा 45 अंश। खेल, खेल में 3 घंटे खर्च होते हैं और 24 घंटे कुल समय है, उससे भाग दे देंगे, 360 से गुणा कर देंगे और ये भी 45 अंश आएगा। और इसके बाद है जो स्कूल में, स्कूल में 6 घंटे खर्च होते हैं, कुल समय होता है 24 घंटे, 360 का गुणा कर देंगे, ये 4 बार जाएगा और ये 90 अंश आ जाएगा। तो ये सबके कोण यहाँ पर आ चुके हैं, 120, 60, 45, 45, 90। और अब हम इसे बनाते हैं। तो सबसे पहले एक हम पूरा वृत्त बनाएंगे, ये वृत्त है। चलो हम एक काम करते हैं, ब्लैक पेन से बनाते हैं। तो ये संपूर्ण वृत्त है, ये पूरा पाई है, ठीक है, पूरा पाई। पाई का मतलब वही जो खाने वाला पाई होता है, उसी से पाई चार्ट शब्द बना है, फ्रेज बना है, मैंने आपको पहले ही बता दिया है। तो अब इस पाई के हम हिस्से करेंगे। ओके, तो सबसे पहले क्या है कि जो इसका केंद्र है, और एक लाइन हम ये ड्रॉ कर देंगे। ये हमें करना ही है, ये शुरू में कर देना है बिल्कुल। तो ये हमने लाइन इसमें ड्रॉ कर दी है। अब कोण बनाना शुरू करते हैं। तो कोण किससे बनाएंगे हम? चांद की मदद से। तो इसकी मदद से हम कोण बनाएंगे। तो मैं उम्मीद करता हूं कि कोण बनाना तो आपको आता होगा इसकी मदद से। तो देखो, सबसे पहले हमें कितने अंश का कोण बनाना है? सबसे पहले हमें 120 अंश का कोण बनाना है। और क्या बात है, ये तो एकदम परफेक्ट फिट हो गया इसमें। 120, तो 120 आएगा इस यहाँ पर, ये 120 है, ठीक है। मान लो कि अगर एकदम फिट नहीं आ रहा है, छोटा भी है या बड़ा है चांद, तो कोई दिक्कत नहीं है, कोण तभी हमारा वैसे ही बनेगा। तो ये है, और 120 अगर आप यहाँ पे आपको, तो कोण कैसे बनाते हैं, जो चांद का ज़ीरो है वो लाइन पे आता है। तो ये ज़ीरो जो है यहाँ पे आप ये देख रहे होंगे, ये बिल्कुल इसके लाइन पे आ रहा है। और 120 आप देख सकते हैं बिल्कुल इस दिशा में 120 है, तो ये 120, और इसको मिलाते हुए केंद्र से इसको मिलाते हुए हम लाइन खींचेंगे, है ना, 120 ये है ना, तो इससे मिलाते हुए हम एक लाइन खींचेंगे। तो इसको करते हैं साइड में और एक लाइन हम खींचते हैं। तो ये लाइन हम खींच चुके हैं, और ये कोण क्या है, 120 अंश का कोण है। अब इसके बाद, और ये कौन सी गतिविधि है, ये है सोना। अब इसके बाद गृह कार्य, गृह कार्य में 60 अंश का कोण बनाना है हमें। तो अब देखो, अब ये जो लाइन यहाँ पर है, इस लाइन को हम आधार लेंगे, यानी इस चांद का जो ज़ीरो है वो हम इस लाइन पर लेंगे। तो यहाँ पे बिल्कुल इस लाइन के ऊपर आएगा 60। अगर आप देखें तो 60 यहाँ पर आ रहा है, ठीक है ना, बिल्कुल ये 60 अंश है यहाँ पर। तो केंद्र से इसको मिलाते हुए हम लाइन खींचेंगे, तो केंद्र से इसको मिलाते हुए हम ये लाइन खींचेंगे। तो ये हमने लाइन खींच दी है, ठीक है। ये कितना अंश, अंश है, ये 60 डिग्री है, 60 अंश, और ये गृह कार्य, तो ये एकदम परफेक्ट बन रहा है ये। अब इसके बाद कौन सी गतिविधि है, अन्य, ये दोनों हो गए अन्य 45 अंश। तो अब ये जो लाइन है यहाँ से आगे कोण बनाना है इस तरफ, तो जो, जो प्रोट्रैक्टर है, चांद है, उसका जो लाइन है ज़ीरो बिल्कुल इस लाइन पे आएगा, और 45 अंश यहाँ पर ये 45 है। तो इसको मिलाते हुए हम लाइन खींचेंगे।
ये हो गया है, ये है 45 अंश और ये किस कार्य में खर्च हो रहा है? ये अन्य में खर्च हो रहा है, है ना, अन्य। अब खेल है, खेल भी 45 अंश है, तो फिर यहाँ से आगे हम 45 और बनाएंगे, तो 45 यहाँ पर आ रहा है ये, तो इसको मिलाते हुए हम ये केंद्र से मिलाते हुए ये लाइन खींचेंगे इस तरह से, ठीक है। तो ये हो गया है, ये भी है 45 अंश और ये खर्च हुआ है खेल में ये समय, और बाकी जो बचा है वो 90 है। वैसे भी अगर आप देखेंगे तो बिल्कुल 90 अंश बचा है हमारे पास अब, है ना। ये हुआ, ये यहाँ पे आप देखो तो बिल्कुल 90 डिग्री बचा हुआ है, तो यानी एकदम परफेक्ट बना है ये, ये 90 डिग्री है और ये खर्च हुआ है, ये स्कूल में खर्च होता है। यहाँ पर आप जो समय है वो भी लिख सकते हैं, 8 घंटे, गृह कार्य में 4 घंटे, अन्य 3 घंटे, और इस तरह से ये पूरा हमारा परफेक्ट पाई चार्ट बन गया है। तो ऐसे बनता है पाई चार्ट। मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको समझ आया होगा कि पाई चार्ट हमें बनाना कैसे होता है। दोस्तों, इस वीडियो में हम कक्षा 8 गणित के फोर्थ चैप्टर आंकड़ों का प्रबंधन, इसका एक टॉपिक है संयोग एवं प्रायिकता, उसे कवर करेंगे। तो अगर आपने ये चैप्टर देखा है तो आपको पता होगा कि सबसे लास्ट में इस चैप्टर के एक टॉपिक है संयोग एवं प्रायिकता, तो उसे हम इस वीडियो में कवर करेंगे। बहुत अच्छे से मैं आपको ये समझाऊंगा। और इस चैप्टर के बाकी वीडियोस के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्लेलिस्ट चेक करें, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड्स के साथ में, क्लासमेट्स के साथ में ये वीडियो शेयर करें। ऑलराइट, तो शुरू करते हैं। देखिए संयोग क्या है। मान लीजिए कि आप कहीं जाते हैं, घर से बाहर निकलते हैं और पिछले काफ़ी दिनों से बारिश नहीं हो रही है, तो आप छाता लेकर नहीं निकलते हो कि क्या छाता लेके जाना है ना, बारिश तो नहीं हो रही है, और उस दिन बारिश हो जाती है, तो फिर आप क्या कहते हो कि यार चांस की बात है कि बारिश हो गई। यानी चांस, संयोग, इसे ही हम कहते हैं संयोग। ऐसे ही मान लो कि आपके एरिया में लाइट नहीं जाती है और काफ़ी दिनों से लाइट नहीं गई है, बहुत ही कम जाती है, और एक दिन आपके यहाँ मेहमान आ जाते हैं और उसी दिन लाइट चली जाती है, तो फिर आप क्या कहते हो कि वैसे लाइट नहीं जाती पर आज चांस की बात है कि आप भी आए और लाइट भी चली गई। इसी तरह से बहुत सारी घटनाएं ऐसी होती हैं जिनकी होने की संभावना बहुत कम होती है, लेकिन फिर भी हो जाती हैं कभी-कभार। तो हम क्या कहते हैं कि ये एक संयोग है, तो संयोग हम इसे ही कहते हैं। तो आपको ये बात समझ आ गई। ऑलराइट, अब प्रायिकता क्या है ये मैं अभी आपको आगे समझाऊंगा। उससे पहले यादृच्छिक प्रयोग ये क्या होते हैं।
तो ऐसे प्रयोग जिसकी भविष्यवाणी हम ठीक-ठीक से नहीं कर सकते हैं। अब मैं आपको बताता हूँ कि इसका मतलब क्या है। देखो, अगर आपके पास ऐसा सिक्का है जिसके दोनों तरफ हेड बना हुआ है, दोनों तरफ हेड है, कोई सिक्का है और उसके दोनों तरफ हेड बना हुआ है, तो फिर आप अगर कोई सिक्का उछालेगा तो आप क्या कहोगे? आपको पता है कि हेड आएगा ही आएगा। क्यों? क्योंकि दोनों तरफ उसका हेड है। लेकिन अगर कोई सिक्का ऐसा है कि जिसके एक तरफ हेड है और दूसरी तरफ तरफ टेल है उसके, तो फिर क्या होगा कि अब आप ये ठीक ठीक से नहीं कह सकते कि हेड आएगा या टेल आएगा। तो ऐसे प्रयोग को हम क्या कहेंगे? यादृच्छ प्रयोग, रैंडम एक्सपेरिमेंट। ऐसे ही एक और घटना लेते हैं, एक और प्रयोग लेते हैं। जैसे आपने देखा होगा पासा इस तरह से एक डाइस होता है, तो इसमें एक तरफ ये एक है, दो है, तीन, चार, पाँच ऐसे बने होते हैं। तो जब आप इसे रोल करते हैं तो फिर आप एकदम से ठीक ठीक कह सकते हो कि ये आएगा, नहीं कह सकते। तो इसे भी हम यादृच्छ प्रयोग कहते हैं, क्योंकि हमें पता नहीं है कि आगे क्या आएगा। तो इन्हें क्या कहते हैं? यादृच्छ प्रयोग कहते हैं। ऐसे प्रयोग जिनकी ठीक ठीक भविष्यवाणी पहले से नहीं की जा सकती है। तो अब आपको ये भी समझ आ गया यादृच्छ प्रयोग क्या होता है। अब बात करते हैं परिणाम की। परिणाम किसे कहते हैं? परिणाम कहते हैं जो जो हमारे पास आते हैं, यानी अगर हमने एक सिक्का फेंका तो एक तो हेड आएगा, एक टेल आएगा, यही तो आते हैं सिक्का सिक्का फेंकने में। तो ये क्या है? ये परिणाम है। हेड आना एक परिणाम है, टेल आना एक परिणाम है, है ना। अगर हमने एक पासा फेंका, एक डाइस फेंका, तो उसमें वन आ सकता है, टू आ सकता है, थ्री आ सकता है, फोर, फाइव, सिक्स, इनमें से कोई भी आ सकता है। तो ये सभी क्या हो गए? ये सभी परिणाम हो गए। अच्छा, मुझे ये बताओ कि जब हम सिक्का फेंकते हैं, एक सिक्का फेंकते हैं तो कितने परिणाम आते हैं? दो परिणाम। यहाँ पे देखो ना, या तो हेड आएगा, टेल आएगा, तो दो परिणाम होते हैं सिक्के में। और अगर हम पासा फेंकते हैं, कोई डाइस फेंकते हैं, जो अभी मैंने ये बनाया था, तो इसमें कुल कितने संभव परिणाम होते हैं? तो कुल छः परिणाम होते हैं। या तो एक आ सकता है, या दो आ सकता है, तीन, चार, पाँच, छः। तो टोटल कितने परिणाम हैं? छः परिणाम हैं इसके। तो इन्हें कहते हैं परिणाम, है ना। ऐसे ही और भी हो सकता है कि कोई बच्चा एग्ज़ाम दे रहा है, अब वो एग्ज़ाम में पास भी हो सकता है, फेल भी हो सकता है। तो पास होना भी एक परिणाम है, फेल होना भी एक परिणाम है। तो इसी तरह से बहुत सारी कुछ भी चीज़, बहुत सारी चीज़ें हैं। कोई मैच, कोई टीम मैच खेल रही है, क्या-क्या परिणाम उसके हो सकते हैं? उसका ये हो सकता है कि या वो टीम मैच हार जाएगी, या वो मैच जीत जाएगी, या ये भी हो सकता है कि बारिश की वजह से मैच रद्द हो जाए। तो उसके तीन परिणाम संभव हैं। पहले तो स्कोर बराबर भी हो जाता था कि अगर दोनों के रन बराबर हैं तो टाई भी हो जाता था, वो भी एक परिणाम होता था। लेकिन आजकल तो खैर स्कोर बराबर नहीं होता है, अगर बराबर हो गया तो सुपर ओवर होता है, ये आप जानते होंगे।
तो कहने का ये मतलब है कि इन्हें हम कहते हैं परिणाम। तो परिणाम समझ आ गया, ओके। और अब है समप्रायिक परिणाम। समप्रायिक परिणाम यानी इसको हम समसंभाविक भी कहते हैं। क्या कहते हैं? सम संभावित परिणाम, यानी ऐसे परिणाम जिनकी संभावना बिल्कुल बराबर होती है। मैं आपको समझाता हूं कैसे। सपोज that कोई एक स्टूडेंट है, वो पढ़ने में बहुत अच्छा है, तो उसके पास होने की और फेल होने की दोनों की जो दोनों की जो चांस हैं, दोनों के होने के चांस क्या बराबर हैं? क्या पास होने का परिणाम और फेल होने का परिणाम दोनों बराबर हैं? फिफ्टी फिफ्टी चांस है? नहीं है, क्योंकि उसके पास होने की संभावना ज़्यादा है, फेल होने की संभावना कम है। ऐसे कोई बच्चा पढ़ाई में अगर कमज़ोर है तो उसके पास होने की संभावना कम है, फेल होने की संभावना ज़्यादा है। इसी प्रकार से कोई क्रिकेट की टीम है, बहुत अच्छी टीम है, और अगर वो खेल रही है तो उसके मैच जीतने की संभावना ज़्यादा है, मैच हारने की संभावना कम है। तो इन्हें हम समसंभाविक या समप्रायिक परिणाम नहीं कहेंगे, तो फिर किन्हें कहेंगे? अब यहाँ पर मैं उदाहरण वापस से देता हूँ सिक्का उछालने का। हमने एक सिक्का उछाला तो उसमें हेड आने का और टेल आने का दोनों का जो परिणाम है बिल्कुल दोनों के चांस बराबर हैं। जितने चांस हेड आने के हैं उतने ही चांस टेल आने के भी हैं। तो हम ये कहेंगे कि सिक्का उछालने के जो परिणाम हैं ये समसंभावित यानी समप्रायिक परिणाम है। दोनों में से कुछ भी शब्द यूज़ कर सकते हैं, समसंभावित भी और समप्रायिक भी, जो आपको सही लगे। ऐसे ही जब हम एक पासा फेंकते हैं लूडो खेलते हुए तो उसमें एक से लेके छः तक कुछ भी आ सकता है और सभी के आने की बराबर संभावना है। एक भी आ सकता है, दो भी आ सकता है, कुछ भी आ सकता है उसमें, ठीक है, छः तक। तो उन सभी के आने की बराबर संभावना है। आप ये नहीं कह सकते कि ना भाई एक आएगा मैं कह सकता हूँ श्योर, नहीं कह सकते आप। आप किसी भी नंबर के लिए नहीं कह सकते कि पक्का ही आएगा, सभी के आने की बराबर संभावना है। तो इन्हें हम कहते हैं समसंभावित परिणाम। आपको बात समझ आ गई कि समसंभावित परिणाम क्या होते हैं? ओके, और अब है प्रायिकता क्या है? तो देखो माय डियर, प्रायिकता होती है, यहाँ पे मैंने फॉर्मूला लिखा है, ये जो फॉर्मूला है यहाँ पर इस तरह से, तो ये मैंने फॉर्मूला यहाँ पर लिखा है, इसको मैं अलग से भी लिख देता हूँ क्योंकि इसका बहुत यूज़ होगा आगे।
तो प्रायिकता क्या है? घटना को बनाने वाले परिणामों की संख्या और प्रयोग के परिणामों की कुल संख्या, यह है प्रायिकता। अब ये क्या है, मैं आपको बहुत आसान उदाहरण देता हूं। एक बैग है, एक बैग में एक बॉल है सफ़ेद यानी वाइट, एक ब्लैक है, एक और वाइट है, एक और वाइट है, तो तीन वाइट हैं, एक ब्लैक है। अब आपको यहाँ से बॉल निकालनी है, तो अगर आपसे पूछा जाए कि प्रायिकता ज्ञात करो, प्रायिकता को पी से हम दर्शाते हैं, ध्यान रखना कि प्रायिकता ज्ञात करो कि सफ़ेद बॉल आने की प्रायिकता क्या है। तो घटना क्या है इस समय? इस समय घटना है, देखो ध्यान से देखो, घटना घटना होती है जो हम प्रयोग करते हैं और जो परिणाम हम, जिस परिणाम के लिए हम प्रयोग कर रहे हैं। जैसे कि बॉल निकालना, यह एक बॉल हमने सफ़ेद बॉल निकालना यह एक घटना है, ठीक है। तो इस तरह से, तो यहाँ पे बिना देखे हमने बॉल निकालनी है। अब आप बताओ कि बिना देखे हम सफ़ेद बॉल निकालेंगे, उसकी, उसके चांस ज़्यादा हैं या ब्लैक बॉल निकालने के चांस ज़्यादा हैं? तो आप भी कह रहे होंगे कि सफ़ेद बॉल निकालने के चांस ज़्यादा हैं क्योंकि इसमें सफ़ेद बॉल यानी वाइट बॉल ज़्यादा है इसमें। बिल्कुल सही। तो अगर हमें वाइट बॉल की प्रायिकता चाहिए तो जो वाइट बॉल है वो ऊपर आएंगी। कितनी बॉल है वाइट? तीन है, और नीचे कुल बॉल आएंगी यानी चार, और ये सफ़ेद बॉल आने की प्रायिकता हो गई है। इसी प्रकार से अगर हम ब्लैक बॉल आने की प्रायिकता ज्ञात करें तो ब्लैक बॉल है कितनी यहाँ पे? एक है, और कुल बॉल कितनी है? चार है। तो घटना बनाने वाली यानी जो हमें चाहिए, जो प्रश्न पूछा गया है वो ऊपर आएगा और सभी संभव परिणाम नीचे आएंगे। इस तरह से हम प्रायिकता लिखते हैं। एक और मैं उदाहरण देता हूं। आ, एक पासा, पासा यानी डाइस, जिससे हम जो लूडो का पासा होता है, तो ये हमने रोल किया। तो इसमें अगर ये आपसे पूछा जाए कि प्रायिकता ज्ञात करो सम संख्या आने की, सम संख्या आने की प्रायिकता ज्ञात करो कि सम संख्या आने की प्रायिकता क्या है, तो सबसे पहले आप क्या लिखेंगे कि सभी परिणाम लिखेंगे कि सभी क्या-क्या परिणाम हैं पासे में। तो पासे में क्या-क्या परिणाम होते हैं? पासे में एक भी आ सकता है, दो आ सकता है, तीन आ सकता है, चार, पाँच, छः, इनमें से कोई भी आ सकता है। अब इनमें सम संख्याएं कितनी हैं? तो आप जानते हैं ना, सम संख्या दो होती है, चार होती है, छः होती है। तो कितनी सम संख्याएं हैं? तीन। और सभी परिणाम कितने हैं? एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। तो तीन बटे छः, यह हमारा आंसर आ गया। आप इसको काट सकते हो, तीन कम तीन, तीन दूने छः, और आंसर हमारा एक बटे दो आ गया है।
अगर हमें प्रायिकता ज्ञात करनी हो विषम संख्या की प्रायिकता, तो क्या होगा विषम संख्या आने की प्रायिकता? तो विषम संख्याएं कितनी है यहाँ पे? तो अब विषम संख्या एक, एक है, तीन है, पाँच है, यानी कुल तीन विषम संख्याएं हैं और सभी संभव परिणाम कितने हैं? छः हैं, तो ये भी एक बटे दो आ जाएगा। अगर आपसे ये पूछा जाए कि इसमें तीन के गुणज, तीन के गुणज यानी जो तीन के पहाड़े में आते हैं, उसकी प्रायिकता क्या है? तो तीन के गुणज यहाँ पर कौन-कौन से हैं? तीन का गुणज एक तो तीन है, एक छः है, तीन के पहाड़े में तो यही आते हैं ना, यानी दो है ना, एक तीन और एक छः, और नीचे तो सभी छः आएंगे, तो इसकी प्रायिकता होगी एक बटे तीन। इस प्रकार से हम प्रायिकता ज्ञात करते हैं। तो अब आपको समझ आ गया, ओके। और अब एक और चीज़ है कि अगर हमें प्रायिकता ज्ञात करनी है नहीं होने की, किसी चीज़ के नहीं होने की प्रायिकता, तो किसी चीज़ के नहीं होने की प्रायिकता होती है एक माइनस उस चीज़ के होने की प्रायिकता, है ना। तो मान लो किसी बच-, किसी छात्र के पास होने की प्रायिकता, यानी प्रायिकता किसके, उसके पास होने की प्रायिकता है दो बटे तीन, तो उस छात्र के पास नहीं होने की प्रायिकता क्या होगी? पास नहीं होने को हम फेल भी कह सकते हैं। तो उसके लिए हम एक में से इसको माइनस कर देंगे, ध्यान रखना। तो एक में से इसको माइनस किया, एक बटे तीन आ गया है, ठीक है। तो अब आप एक चीज़ का ध्यान रखना कि जो प्रायिकता होती है किसी भी चीज़ की, वो सबसे कम होती है ज़ीरो और सबसे ज़्यादा होती है एक। ये ध्यान रखना, प्रायिकता ज़ीरो से एक के बीच में होती है, प्रायिकता एक से ज़्यादा नहीं हो सकती। यानी अगर मैं आपसे ये कहूँ कि किसी घटना के होने की संभावना है एक दशमलव पाँच, उसकी प्रायिकता है एक दशमलव पाँच, आप कहोगे ये तो गलत बोल रहे हो आप, एक दशमलव पाँच प्रायिकता हो ही नहीं सकती, सबसे ज़्यादा प्रायिकता एक है। अगर किसी की प्रायिकता, किसी भी घटना की प्रायिकता, मैं घटना को ई ले रहा हूँ, ठीक है, इवेंट, किसी भी घटना की प्रायिकता अगर एक है, किसी घटना के होने की प्रायिकता, इसका मतलब इसको हम कहते हैं निश्चित घटना, यानी ये पक्का होगी।
अब एक सिक्का है या कोई बॉल है, वो अपने हाथ से आप छोड़ रहे हो, उस बॉल के नीचे आने की क्या प्रायिकता है? तो आपको तो पता है ना कि भाई मैं जितनी बार छोड़ूंगा नीचे आएगी, हज़ार बार छोड़ूंगा हज़ार बार नीचे आएगी। तो इसकी प्रायिकता क्या है? इसकी प्रायिकता वन है। लेकिन अगर मैं आपसे ये कहूँ कि इस बॉल को मैंने छोड़ा और ये ऊपर गई, इसकी प्रायिकता क्या है? तो आप कहोगे कि छोड़ के ऊपर कैसे जाएगी वो, वो तो कभी नहीं जाएगी, चाहे आप एक हज़ार बार छोड़ो उसको। तो यानी इसके होने की प्रायिकता ज़ीरो है। तो जब किसी भी घटना की प्रायिकता ज़ीरो होती है तो इस परिणाम को हम कहते हैं असंभव परिणाम, यानी यह असंभव घटना है, असंभव, यह परिणाम आना असंभव है, ये हो, इस चीज़ का होना असंभव है। तो ये है बेसिक प्रायिकता। प्रायिकता के मैं आपको एक दो और छोटे क्वेश्चन बताता हूँ। मैं अभी तक तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको सब समझ आ गया होगा। वैसे एक सिक्का है, सिक्का को उछाला जाता है, हेड आने की क्या प्रायिकता है बताओ? हेड आने की प्रायिकता क्या है? तो देखो, जब हम सिक्का उछालते हैं तो सिक्का के जो सिक्के के जो सभी परिणाम होते हैं क्या होते हैं? तो सबसे पहले तो जो सभी परिणाम होते हैं इनका एक ग्रुप बना दो। भाई सिक्के में या तो हेड आएगा या टेल आएगा। अच्छा, हेड, अब देखो हमने हेड आने की प्रायिकता निकालनी है। तो हेड देखो, आपके बुक में चित और पट है, चित यानी हेड, पट यानी टेल, तो आप इसका ध्यान रखना, ठीक है। हेड टेल ज़्यादा इजी है बोलना, इसलिए मैं वो कह रहा हूँ। तो हेड कितनी बार है? हेड तो एक बार है, है ना ये, लेकिन सभी परिणाम की संख्या नीचे आती है यानी दो, तो इसका आंसर एक बटे दो आ गया है। टेल आने की क्या संभावना है? तो टेल भी एक ही है और नीचे सभी परिणाम, तो इसकी प्रायिकता भी एक बटे दो है, ठीक। अच्छा, अगर हमारे पास दो सिक्के हैं, दो सिक्के अगर उछाले जाते हैं, तो पहली बात तो यह है कि सभी परिणामों को हम किस तरह से लिखेंगे, इस पे क्वेश्चन क्या बन सकते हैं मैं भी आपको बताता हूँ। पहले मैं सभी संभव परिणाम आपको बता रहा हूँ। तो इसके परिणाम क्या-क्या हो सकते हैं जब हम दो सिक्के उछालते हैं? तो ध्यान से देखो, दो सिक्के हम उछालेंगे, या तो दोनों में हेड आएगा, है ना, दो सिक्के हमने उछाले, या तो दोनों में हेड आया, या तो पहले सिक्के में हेड और दूसरे सिक्के में टेल आएगा, या फिर यह हो सकता है कि पहले में टेल आए दूसरे में हेड आए, और या फिर दोनों सिक्कों में टेल आ सकता है।
तो ये सभी परिणाम हो गए। अब प्रश्न इस पे कैसे बन सकते हैं? अगर मैं आपसे ये पूछूं कि आप कि हमें प्रायिकता ज्ञात करनी है दो हेड आने की, दो हेड यानी दो चित आने की प्रायिकता क्या होगी? तो दो हेड आने की प्रायिकता यहाँ पर क्या है? तो दो हेड यहाँ कितनी बार आपको दिख रहे हैं? इसमें दो हेड कितनी बार हैं? एक ही तो बार है जब दो हेड आ रहे हैं और सभी संभव परिणाम नीचे आते। तो सभी परिणाम कितने हैं टोटल? चार है ना, एक दो तीन चार। तो सभी परिणामों की संख्या को हम नीचे लिखते हैं और ये आ गया है। अगर क्वेश्चन ये हो कि एक हेड आने की क्या प्रायिकता है, तो एक हेड कितनी बार आता है? तो एक हेड एक तो इसमें है और एक इसमें है, यानी दो बार एक हेड आ सकता है। और नीचे सभी परिणामों की संख्या, ये कट जाएगा, एक बटे दो आएगा। और ऐसे ही हम ये आस ये कह सकते हैं कि या तो हम दो टेल कह सकते हैं, या कभी-कभार क्वेश्चन ये आता है कि कोई हेड नहीं, कोई हेड नहीं, तो कितनी बार ऐसा है कि कोई भी हेड नहीं, तो इसमें कोई भी हेड नहीं है, है ना, दोनों टेल है, तो वो भी एक है और नीचे चार। तो इस तरह से हम प्रायिकता इसकी ज्ञात करते हैं। तो बाकी जो आपके क्वेश्चंस हैं एनसीईआरटी के क्वेश्चंस, उनको भी सॉल्व करके मैं पूरी जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्लेलिस्ट है उसमें लगा दूंगा, आप वीडियोस उन वीडियोस को भी देख लेना। एक और क्वेश्चन यहाँ पर है, भारत के मैच जीतने की प्रायिकता है ये, तो भारत के मैच नहीं जीतने की प्रायिकता क्या होगी? तो क्या करते हैं हम इसके लिए, तो इसके लिए हम एक में से माइनस कर देते हैं। अगर आपको डिटेल में लिखना है तो प्रायिकता है मैच जीतने की ये है पाँच बटे छः, तो यानी नहीं जीतने की प्रायिकता क्या है? नहीं जीतने की प्रायिकता होती है वन माइनस जीतने की प्रायिकता। तो जीतने की प्रायिकता और नहीं जीतने की प्रायिकता दोनों मिला के वन होता है, तो वन में से ये माइनस हो जाएगा और ये एक बटे छः आ गया है। इस तरह से हम ज्ञात करते हैं। ठीक है, अगर उल्टा होता, नहीं जीतने की प्रायिकता दी होती, जीतने की प्रायिकता मांगी होती, तो फिर भी हम वन में से ही माइनस करते। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको ये टॉपिक अच्छे से समझ आ गया होगा। और अब हम इसकी प्रश्नावली को हल करेंगे और सबसे पहले हमारे पास है प्रश्नावली चार दशमलव एक और ये रहा इसका पहला क्वेश्चन। तो क्वेश्चन में आप देख सकते हैं कि यहाँ पे पाई चार्ट बना हुआ है, ये पाई चार्ट है। अच्छा, क्वेश्चन क्या है? किसी शहर के युवा व्यक्तियों के एक समूह का यह जानने के लिए एक सर्वे किया गया कि वे किस प्रकार का संगीत पसंद करते हैं। तो लोगों के संगीत म्यूज़िक के अलग-अलग टेस्ट होते हैं, किन्हीं को पुराने गाने पसंद होते हैं, किसी को नए गाने पसंद होते हैं। इस तरह से सर्वे किया गया।
और इसके बाद जो आंकड़े प्राप्त हुए उसे पाई चार्ट में दर्शाया गया। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि लोक संगीत 30 प्रतिशत लोगों को पसंद है, मनोरंजक संगीत 40 प्रतिशत लोगों को, शास्त्रीय संगीत है 10 परसेंट, उपशास्त्रीय 20 परसेंट। तो ये यहाँ पे लिखा हुआ है प्रतिशत में। तो पहला पार्ट है इस क्वेश्चन का, यदि 20 व्यक्ति शास्त्रीय संगीत पसंद करते हैं तो कुल कितने युवा व्यक्तियों का सर्वे किया गया? तो देखो, शास्त्रीय संगीत पसंद करने वालों का प्रतिशत तो 10 है और संख्या उनकी 20 है। तो ये 20 संख्या केवल उन लोगों की है जिनको केवल शास्त्रीय संगीत पसंद है। तो क्वेश्चन में पूछा गया है कि अगर केवल शास्त्रीय संगीत पसंद करने वाले 20 हैं तो सभी के सभी व्यक्ति कितने हैं जिनका सर्वे किया गया? तो जो 20 है वो किसका 10 प्रतिशत है, यही हमें ज्ञात करना है कि सभी लोग कितने हैं। तो हम यहाँ पे लिखेंगे कि माना सभी व्यक्ति एक्स हैं और यही हमें ज्ञात करना है, ठीक है। अच्छा, अब ये जो शास्त्रीय संगीत है ये 10 प्रतिशत है और संख्या में देखा जाए तो 20 है। तो इसका मतलब ये हुआ कि सभी व्यक्तियों का 10 प्रतिशत जो है वो 20 है, यानी सभी व्यक्ति कितने हैं, एक्स है। एक्स का 10 प्रतिशत कितना है, 20 है। तो एक्स का की जगह पे गुणा ये दस बटे सौ कर देंगे हम, ज़ीरो से ज़ीरो कटा, ये 20 हमने उतार दिया एज इट इज़. और अब क्या होगा, ये 10 का इधर गुणा हो जाएगा तो ये कितना हो जाएगा, x बराबर 200, यानी 200 व्यक्तियों का सर्वे किया गया। तो इस तरह से हम अपना फाइनल स्टेटमेंट लिख देंगे, 200 हमारा आंसर हो गया है। तो पहला पार्ट आपको समझ आ गया अच्छे से। सेकंड पार्ट इसका है, किस प्रकार का संगीत सबसे अधिक व्यक्तियों द्वारा पसंद किया जाता है। तो आप यहाँ पे पाई चार्ट देख के आराम से बता सकते हैं कि जो मनोरंजक संगीत है वो 40 प्रतिशत लोग पसंद करते हैं। तो सेकंड पार्ट का आंसर सीधे आ जाएगा मनोरंजक। अब तीसरा पार्ट हमारे पास है, यदि कोई कैसेट कंपनी हज़ार सीडी बनाए तो वह प्रत्येक प्रकार की कितनी सीडी बनाएगी। तो यहाँ पे ये जो पाई चार्ट बना है इसी के आधार पर हम ये बताएँगे कि प्रत्येक प्रकार की कितनी सीडी बनानी चाहिए। देखो, जब सर्वे किया जाता है और ये सब आंकड़े इकट्ठे किए जाते हैं तो इसका फ़ायदा होता है। अब आप सोचो कि आपकी कंपनी है कैसेट बनाने की और आप सीडी बनाते हैं, हज़ार सीडी आपने बनाई और सभी आपने शास्त्रीय संगीत की बना दी या सबसे ज़्यादा शास्त्रीय संगीत की बना दी, तो क्या फ़ायदा है? उसका फ़ायदा कम होगा क्योंकि शास्त्रीय संगीत सुनने वाले कम हैं। तो आपको जिस हिसाब से मार्केट में लोग हैं, जिस हिसाब से लोगों को पसंद है, उसी हिसाब से आपको अपना प्रोडक्ट आप बनाएँगे, आप उसी हिसाब से सीडी बनाएँगे। तो यही यहाँ पर कहा गया है कि शास्त्रीय संगीत वाले शास्त्रीय संगीत की कितनी सीडी बनानी चाहिए, लोक संगीत की कितनी, इस प्रकार से। तो ये जो प्रतिशत लिखे हुए हैं इसी आधार पर हम ये ज्ञात करेंगे, ठीक है। और ध्यान रखना सभी सीडी की संख्या है एक हज़ार। तो हम ये लिखेंगे सबसे पहले कि सीडी की कुल संख्या कितनी है, एक हज़ार है। और अब शुरू करते हैं शास्त्रीय संगीत से कि शास्त्रीय संगीत की सीडी की संख्या यानी कितनी बनाई जाएंगी। तो शास्त्रीय संगीत की सीडी की संख्या क्या होगी? तो देखो सभी सीडी हैं एक हज़ार और शास्त्रीय संगीत कितने प्रतिशत लोग सुनते हैं? दस प्रतिशत लोग। तो सीडी भी कितनी बनेंगी? एक हज़ार का दस प्रतिशत। तो हम क्या करेंगे, एक हज़ार में गुणा करेंगे दस और सौ से भाग दे देंगे क्योंकि प्रतिशत है। ज़ीरो से ज़ीरो कटा, ज़ीरो से ज़ीरो कटा और ये आ जाएगा सौ। समझ गए? तो शास्त्रीय संगीत की सौ सीडी बनानी चाहिए, बनाएंगी मतलब। उसके बाद है उपशास्त्रीय संगीत, ये हो गया उपशास्त्रीय संगीत। तो उपशास्त्रीय संगीत की सीडी की संख्या कितनी होगी? तो ये हज़ार का कितना प्रतिशत है उपशास्त्रीय संगीत? बीस प्रतिशत है। तो ये हो जाएगा हज़ार गुणा बीस बटे सौ और इस तरह से ये हिसाब होगा, दो सौ आ जाएगा कैलकुलेट करके, ठीक है। अब इसके बाद हम बात करते हैं मनोरंजक संगीत की। तो मनोरंजक संगीत के सीडी की संख्या क्या होगी? यह आएगा एक हज़ार का कितना प्रतिशत? मनोरंजक संगीत चालीस प्रतिशत लोग सुनते हैं, तो ये चालीस प्रतिशत यानी एक हज़ार गुणा चालीस बटे सौ और यह आ जाएगा चार सौ, ठीक है। यहाँ पे दो ज़ीरो से दो ज़ीरो कटेंगे, चार सौ आ जाएगा। और इसके बाद है लोक संगीत। तो लोक संगीत की सीडी की संख्या कितनी है? तो लोक संगीत तीस प्रतिशत लोग पसंद करते हैं, यानी यह आएगा एक हज़ार का तीस प्रतिशत, ठीक है। और फिर वही कैलकुलेट करेंगे, हज़ार और ये गुणा और ये हो जाएगा तीस बटे सौ, तो ये दो ज़ीरो से दो ज़ीरो कटे, ये तीन सौ आ जाएगा और ये हमारा आंसर है। तो इस प्रकार से हम ये ज्ञात करेंगे, ठीक है। तो ये सभी आंसर आ चुके हैं, ये सौ, दो सौ, चार सौ और तीन सौ। मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको ये पूरा सोल्यूशन अच्छे से समझ आया होगा। क्वेश्चन नंबर टू है, 360 व्यक्तियों के एक समूह से तीन ऋतुओं वर्षा, सर्दी और गर्मी में से अपनी मनपसंद ऋतु के लिए मतदान करने को कहा गया कि आपको कि किसी को कौन सी ऋतु पसंद है, ये इसके लिए मतदान किया गया। इस प्रकार से जो आंकड़े प्राप्त हुए ये इसको इसमें दर्शाया गया है। तो इस पे आधारित ये प्रश्न है, हमें इनके आंसर देने हैं। अच्छा, आप कमेंट बॉक्स में लिखिए कि आपको कौन सी ऋतु पसंद है। चलिए, तो पहला पार्ट इसका है, किस ऋतु को सबसे अधिक मत मिले? तो यहाँ से आप देख सकते हैं शीत ऋतु को यानी सर्दी ऋतु को सबसे अधिक मत मिले। तो इसका आंसर है शीत, यानी सर्दी। तो सर्दी ऋतु को सबसे अधिक मत मिले, इसका आंसर ये हो गया है। सेकंड, अब यहाँ पर प्रत्येक त्रिज्यखंड का केंद्रीय कोण ज्ञात कीजिए। यानी देखो, जब हम पाई चार्ट बनाते हैं तो पाई चार्ट बनाने में आपको पता होगा इस तरह से पाई चार्ट बनता है, ये पाई चार्ट इस तरह से बनता है, है ना। तो यहाँ पर इनको हम त्रिज्यखंड कहते हैं। एक त्रिज्यखंड ये है, एक ये है, एक ये है, एक ये है, और हर एक त्रिज्यखंड का केंद्रीय कोण होता है। जैसे इस वाले त्रिज्यखंड का ये केंद्रीय कोण है, इस वाले त्रिज्यखंड का ये केंद्रीय कोण है, और इस वाले का ये केंद्रीय कोण है, ऐसे ही इस वाले का ये है। तो जब हम पाई चार्ट बनाते हैं तो हमें केंद्रीय कोण पता होना चाहिए कि कितना है। तो हमें केंद्रीय कोण ज्ञात करना है पहले, और उसके बाद पाई चार्ट भी बनाना है। तीसरे पार्ट में हमें पाई चार्ट भी खींचना है। लेकिन बस पहले मैंने आपको ये बताया कि केंद्रीय कोण होता क्या है और त्रिज्यखंड क्या होता है। तो जो त्रिज्यखंड यहाँ पर लिखा है वो पाई चार्ट में ये, जैसे हमारे पास, जैसे इसमें पाई चार्ट कुछ कुछ ऐसे बनेगा, जैसे ये, ये केंद्र है, एक लाइन ये होगी, आ, एक ये बनेगा, ये बनेगा और फिर ये बनेगा। तो इस तरह से, तो एक त्रिज्यखंड ये है, एक त्रिज्यखंड ये है, एक त्रिज्यखंड ये है। अब ये हम ड्रॉ कैसे करेंगे, तो उसके लिए हमें केंद्रीय कोण पता होना चाहिए। तो एक केंद्रीय कोण ये है, एक केंद्रीय कोण ये है और एक केंद्रीय कोण ये। तीनों केंद्रीय कोण अगर हमें पता है तो आराम से हम पाई चार्ट ड्रॉ कर सकते हैं। अब यानी हमें निकालना है केंद्रीय कोण, यानी ये जो कोण है बने हुए, तीनों कोण जो बने हुए हैं ये, ये कितने कितने हैं। उसके लिए हम क्या करेंगे, एक यहाँ पे टेबल बनाएंगे। तो इस प्रकार से हम तालिका बनाएंगे। और देखो हमें ये टेबल इस तरह से बनानी है कि हर एक के लिए कम से कम दो खाने मिलें। तो देखो आ, सबसे पहले ग्रीष्म, वर्षा और शीत। तो ग्रीष्म, ये वर्षा और शीत। ग्रीष्म ऋतु नब्बे, नब्बे मत मिले सबसे कम, वर्षा 120 और शीत 150, यहाँ तक ठीक है। और कुल मतों की संख्या है 360। अगर आप इनको प्लस करें तो 360 आएगा। यहाँ तक सब ठीक है, जैसे क्वेश्चन में जानकारी दी है वही अभी तक हमने लिखी है। अब केंद्रीय कोण कैसे ज्ञात करते हैं यह अब ध्यान से समझो। तो अब ग्रीष्म का कोण कितना बनेगा, तो ग्रीष्म को मिले 90 मत, 90 ऊपर आ जाएगा, और कुल मत कितने, 360, 360 कुल मत प्राप्त हुए और ग्रीष्म को 90 मिले, तो ग्रीष्म वाला ऊपर आ जाएगा और कुल नीचे आ जाएगा, और 360 का गुणा करेंगे, 360 अंश का गुणा करेंगे।
और अब आपके मन में प्रश्न होगा कि 360 अंश का ही क्यों गुणा किया? क्योंकि माय डियर ये जो पूरा संपूर्ण कोण होता है ये 360 अंश का होता है, पूरा गोला ही, पूरा सर्कल 360 का होता है, इसीलिए 360 का ही गुणा करेंगे, हमेशा 360 का गुणा करेंगे, ठीक है ना। अब ये चांस की बात है कि ये भी 360 है, अगर मान लो कि ये 180 होता है या 200 होता कुछ भी, तो फिर यहाँ पर वो 180 आता, लेकिन गुणा तो 360 का ही होता। तो यहाँ पर ये ठीक है। अच्छा, अब ये 360 से 360 कटा और ये 90 अंश आ गया। अब वर्षा, इसका केंद्रीय कोण कितना बनेगा? तो वर्षा का केंद्रीय कोण, पहले वर्षा को 120 मत मिले और कुल मत कितने थे 360, गुणा करेंगे 360 का ही, तो 360 से 360 कटा और 120 आ गया, तो 120 अंश ये है वर्षा ऋतु के लिए। शीत ऋतु का 150 बटे 360 और 360, समझ गया ना आप। और ये कटेगा एज ऑलवेज और ये आ जाएगा 150 अंश। तो सभी के केंद्रीय कोण हम पता कर चुके हैं और ये हमारा आंसर भी है। तो ये कोण है, अगर आपने पूरे कोण तीनों को प्लस करने हैं तो ये 360 ही आएगा, आप देख लो 150 और 120 और 90 तीनों को मिला के 360 अंश आएगा। तो ये हम केंद्रीय कोण सभी के पता कर चुके हैं। तो एक आंसर ये है, एक आंसर ये है और एक आंसर ये है, ठीक है। अब तीसरा पार्ट इस प्रश्न का है, ये हो गया, ये हो गया। इस सूचना को दर्शाने के लिए पाई चार्ट खींचो। देखो पाई चार्ट कैसे खींचते हैं। सबसे पहले हम एक वृत्त बनाते हैं, एक, एक सर्कल बनाते हैं। तो ये हमने एक सर्कल बनाया, ठीक है, इसको ब्लैक कर देते हैं, ये एक सर्कल है। अब सबसे पहले जो काम करते हैं वो ये है कि केंद्र से, केंद्र से, ये केंद्र है इसका, और केंद्र से हमने एक लाइन ऐसी खींचनी है। ये लाइन खींचनी ही खींचनी है, बिल्कुल हमेशा जब भी पाई चार्ट बनाएंगे ये लाइन तो आएगी ही आएगी। तो ये हमने इसे खींच दिया है, ओके। और अब हमें क्या करना है, अलग-अलग त्रिज्यखंड बनाने हैं, गर्मी के लिए, वर्षा के लिए, शीत के लिए। और किन की मदद से बनाने हैं, कोण यहाँ पर दिए हैं, केंद्रीय कोण। तो पहले 90 अंश का कोण बनाना है, उसके बाद 120 अंश का और फिर 150 अंश का। तो पहले 90 अंश का कोण बनाते हैं। कोण कैसे बनाएंगे हम? कोण हम बनाएंगे चांद की मदद से, बिल्कुल आपको इसकी मदद से बनाना है। तो ओके, तो यहाँ पे अब ये चांद छोटा बड़ा कैसा भी हो सकता है, ठीक है। ये इसका जो आकार है ये इस वृत्त से छोटा भी हो सकता है, इस वृत्त से बड़ा भी हो सकता है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो ये चाँद यहाँ पर है, नब्बे अंश का कोण बनाना है। तो कोण कैसे बनता है? तो सबसे पहले आप देखो जो चाँद का ये वाला पॉइंट है, यहाँ पर ये वाला जो पॉइंट है चाँद का, उसको केंद्र से मिलाओ। तो यहाँ पर इसको हमने केंद्र से मिला दिया और ये जो ज़ीरो वाली लाइन है बिल्कुल इस जो लाइन पहले खींची थी उसके ऊपर आनी चाहिए। और अब नब्बे, तो नब्बे कहाँ पर है? आप क्लियरली देख सकते हैं कि नब्बे अंश ये है। ये मुझे पूरी उम्मीद है कि आपको चाँद की मदद से कोण कैसे बनाते हैं ये तो आता होगा। और अब इसको हम केंद्र से मिला देंगे तो ये नब्बे अंश हो चुका है। तो ये नब्बे अंश का कोण बन चुका है। तो ये है नब्बे अंश, अंश वैसे ऐसे लिखते हैं बट कोई बात नहीं, ये नब्बे अंश है। और ये किसका है? ये ग्रीष्म। अब इसके बाद 120 अंश वर्षा के लिए। तो अब ये जो लाइन हम खींच चुके हैं इसको आधार मानेंगे और यहाँ पर ये चाँद को हम ऐसा रखेंगे, ठीक है। और 120 कहाँ पर आ रहा है? 120 ये आ रहा है यहाँ पर। तो इसको मिलाते हुए हम लाइन खींचेंगे केंद्र से ये, और ये हो चुका है 120 अंश। और जो तीसरा है इसके लिए बनाने की ज़रूरत नहीं क्योंकि जो बचा हुआ है वो 185 होगा। तो ये है 150 अंश। 20 वाला, 120 वाला ये है वर्षा ऋतु और 150 अंश ये है शीत ऋतु। यहाँ पर अगर संख्या लिखनी है तो वो भी लिख सकते हैं, 90, 120, 150। ग्रीष्म ऋतु को 90 मत मिले, वर्षा ऋतु को 120 मत मिले और शीत ऋतु को 150 मत मिले। और ये पाई चार्ट एकदम परफेक्ट पाई चार्ट बन चुका है। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको ये क्वेश्चन भी अच्छे से समझ आया होगा। क्वेश्चन नंबर थ्री है, निम्नलिखित सूचना को दर्शाने वाला एक पाई चार्ट खींचिए। हमें एक पाई चार्ट बनाना है। यह सारणी व्यक्तियों के एक समूह द्वारा पसंद किए जाने वाले रंगों को दर्शाती है। तो यहाँ पर नीला रंग 18 लोगों को पसंद है, फिर हरा 9 लोगों को, लाल 6 लोगों को, पीला 3 लोगों को, और टोटल कितने हैं? 36 व्यक्ति हैं। और हमें एक पाई चार्ट बनाना है इस सूचना पर आधारित। तो देखो, पाई चार्ट बनाने के लिए हमें पहले क्या पता होना चाहिए? केंद्रीय कोण पता होना चाहिए। केंद्रीय कोण क्या है? तो हमें केंद्रीय कोण ज्ञात करना है। उसके लिए हम एक टेबल बनाएँगे। तो यहाँ पर तो यहाँ पर जो प्रश्न में हमारे पास ये ये सारणी दी है, इसको हमने थोड़ा इस तरह से लिख दिया है और एक और कॉलम बना दिया है। और इस कॉलम में क्या आएगा? इस कॉलम में आएगा केंद्रीय कोण, जिसकी मदद से हम पाई चार्ट बनाएँगे।
ओके, तो केंद्रीय कोण हर एक का ज्ञात करते हैं। केंद्रीय कोण कैसे ज्ञात करते हैं? तो नीला, इसका कोण कैसे बनेगा? देखो, अगर आपने पिछले क्वेश्चन का सोल्यूशन देखा हो तो आपको मैंने उसमें बताया था कि केंद्रीय कोण कहाँ पे काम आता है। ये पाई चार्ट जब हम बनाते हैं तो उसमें अलग-अलग त्रिज्यखंड होते हैं, ये अलग-अलग त्रिज्यखंड होते हैं, है ना। तो इसमें ये केंद्रीय कोण होते हैं, इन कोणों की मदद से हम पाई चार्ट बनाते हैं। तो यही कोण कितने हैं यहाँ पर हम लिखते हैं। तो नीला जो है उसका कोण कितना बनेगा? कुल 18 व्यक्तियों को नीला रंग पसंद है 36 में से, तो 18 नीला 18 लोगों को पसंद है और कुल लोग जो हैं यहाँ पर लिखा है 36, वो नीचे आएगा और 360 का हम गुणा करते हैं। 360 का गुणा क्यों करते हैं? क्योंकि जो संपूर्ण कोण होता है पूरा गोला, ये 360 अंश का होता है, तो इसीलिए 360 का गुणा करते हैं। अब ये कटा 10 बार और ये 180 अंश आ जाएगा। अब हरा, ये 9 लोगों को पसंद है और 36 कुल लोग हैं। 360 का गुणा करेंगे और ये 10, ये 90 अंश आ गया है ना, ये 10 बार गया 90 अंश। लाल 6 लोगों को पसंद है, छः बटे छत्तीस गुणा तीन सौ साठ, तो ये छः मतलब ये 60 अंश आ गया। और 3 लोगों को पसंद है पीला, 30 अंश ये आ गया है। तो इस तरह से सभी केंद्रीय कोण आ चुके हैं। अगर आप इनको प्लस करेंगे तो टोटल 360 आएगा। प्लस कर लेना ताकि पता चल जाए कि आपने गलत तो नहीं किया है। तो 30 और 60 हुआ 90, 90 और 90 हुआ 180 और 180 और 180 हुआ 360, यानी ये ठीक ठाक लिखे हैं। और अब हम बनाएंगे पाई चार्ट। तो पाई चार्ट के लिए हम सबसे पहले एक वृत्त बनाएंगे और सबसे पहले क्या करना होता है, वृत्त के केंद्र से हम एक लाइन खींचते हैं। ये हमेशा खींचते हैं, चाहे कैसा भी पाई चार्ट बनना हो, ये लाइन तो सबसे पहले खींचेगी। और इस लाइन से हम कोण बनाने की शुरुआत करते हैं। तो सबसे पहले नीला, इसका बनेगा 180 अंश। और कोण किसकी मदद से बनाएंगे हम? चांद की मदद से। तो यहाँ पे ये हम ये रखेंगे और सबसे पहले 180, 180 का तो बहुत ही आसान होता है क्योंकि एकदम सीधी रेखा होती है। तो 180 यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर ये 180 है। तो ये हम लाइन खींच देंगे केंद्र से मिलाते हुए, ये हो गया है, ठीक है। ये अंश, ये कितना है? 180 अंश। कौन सा रंग है ये? नीला। और इसके बाद है हरा, हरा 90 अंश। तो 90 अंश का कोण अब हमें इसमें बनाना है। तो यहाँ पर 90 अंश का हमें बनाना है। तो जो इसका ये जो लाइन है ये बिल्कुल यहाँ पर आनी चाहिए, जो ये ये पूरा इस तरह से जो चाँद का ज़ीरो है बिल्कुल यहाँ पर आना चाहिए जिस पे हमें कोण बनाना है। और ये हो गया है नब्बे यहाँ पर है है ना भाई। जो ये लाइन है ये बिल्कुल चाँद के ज़ीरो पे ये आनी चाहिए, ये वाली लाइन। तो इस तरह से आ चुकी है, नब्बे अंश यहाँ पर है, आप देख सकते हैं। और अब हम केंद्र से इसको मिलाकर एक लाइन खींचेंगे। ये है नब्बे अंश और ये है, अब इसके बाद लाल, ये साठ अंश इसका बनेगा। तो यहाँ से हम साठ अंश का कोण बनाएँगे। तो फिर से जो चाँद का ज़ीरो है वो हम यहाँ पर लेकर आएँगे, जो इस लाइन के आगे हम बनाएँगे, ठीक है ना भाई। इस लाइन के आगे हम साठ अंश का बनाएँगे जो ये है। तो यहाँ पर ये आधार ये बनेगा सिक्सटी, ये है साठ, ये है ना, ओके। तो यहाँ से लाइन केंद्र से मिलाने वाली रेखा रेखा खींचेंगे, ये ये हो गया है। और ये है साठ अंश, ये है लाल। और जो शेष तीस अंश है ये है पीला। और ये पूरा पाई चार्ट बन चुका है। हम यहाँ संख्या भी लिख देंगे, नीला अट्ठारह नौ छः तीन, तो ये अट्ठारह है, ये नौ छः तीन, और इस तरह से ये परफेक्ट पाई चार्ट बन गया है। क्वेश्चन नंबर फोर है, संलग्न पाई चार्ट में यहाँ पर ये पाई चार्ट है, इसमें एक विद्यार्थी द्वारा किसी परीक्षा में हिंदी, अंग्रेजी, गणित, सामाजिक विज्ञान और विज्ञान में प्राप्त किए गए अंकों को दर्शाता है। तो इसमें जो अंक लिखे हैं ये ध्यान रखना, ये प्रतिशत में अंक लिखे हैं, ये अंक नंबर में नहीं लिखे हैं, संख्या में नहीं लिखे हैं, प्रतिशत में लिखे हैं। अच्छा, कुल प्राप्त अंक है 540 टोटल। तो अब हमें इन प्रश्नों के उत्तर देने हैं। पहला प्रश्न है, पहला पार्ट है, किस विषय में उस विद्यार्थी ने 105 अंक प्राप्त किए? ओके, तो पहला पार्ट देखो माय डियर, ये जो पूरा का पूरा वृत्त होता है ये कितने अंक अंश का होता है? ये पूरा जो सर्कल है कितने अंश का होता है? ये 360 अंश का होता है। तो 360 को ही यहाँ बांटा गया है, 90 ये है, पैंसठ ये है, 80, 70, 55, 360 को ही ये बांटा गया है, ठीक है।
क्वेश्चन ये है कि 105 अंक किसमें प्राप्त किए? तो जो 360 अंश है ये क्या है? ये पूरा का पूरा वृत्त है, सभी का, सभी कोणों का योग है और ये सभी अंकों के इक्विवेलेंट है। यानी सभी अंक कितने प्राप्त हुए? 540 अंक प्राप्त हुए। तो 540 अंक 360 अंश के बराबर है। तो हम ये लिखेंगे कि 540 अंकों के लिए केंद्रीय कोण 360, कितना? 360 अंश। तो 540 के लिए 360 है, तो 105 के लिए क्या होगा? मतलब ये कहा गया है कि 105 अंक किसमें प्राप्त किए, तो यहाँ पर तो ये अंश में है ना, तो अब हमें ये देखना है कि 105 अंक कौन से अंश, कितने अंश में आता है। तो 105 अंकों के लिए केंद्रीय कोण क्या होगा? तो देखो हम क्या करेंगे कि ये जो 360 है इसमें तो भाग होगा किसका, 540 का, ये नीचे आएगा और ऊपर गुणा हो जाएगा 105 का। इस तरह से, या तो आप इस तरह से लिखो कि 105 यहाँ पर ये ऊपर आएगा, 540 ये नीचे आएगा और ये 360। ठीक है, तो जो ये लिखा होता है ये जाता है नीचे और जो ये यहाँ पर लिखा होता है ये जाता है ऊपर। ठीक, और अब हमने इसे काटना है, ज़ीरो से ज़ीरो कटा, अठारह तिया चौवन, अठारह दूने छत्तीस, तीन से ये कटेगा तो पैंतीस और ये आ जाएगा सत्तर अंश, और सत्तर अंश यानी हिंदी। तो हम ये कहेंगे कि 105 अंक उसे हिंदी में प्राप्त हुए। ठीक है, इस तरह से हम ये लिख देंगे, ये हमारा आंसर है। अब है सेकंड पार्ट। सेकंड पार्ट में हमें क्या बताना है, उस विद्यार्थी ने गणित में हिंदी से कितने अधिक अंक प्राप्त किए। तो आसान है, हिंदी के अंक तो हमें पता है, गणित के अंक पता करने हैं, फिर पता चल जाएगा। तो गणित में प्राप्त अंक, देखो गणित में कैसे पता चलेगा, कैसे मतलब हम ज्ञात करेंगे। गणित है नब्बे अंश, है ना, नब्बे अंश है। अब देखो 360 अंश जो है इसका कोण, इसका मतलब है कितने अंक, इसका मतलब है 540 अंक। समझे ना आप, 360 अंश कोण यानी पूरा का पूरा चक्कर 360 है ये, और सारे के सारे जो अंक प्राप्त किए वो तीन, वो 540 है, यानी ये दोनों आपस में इक्विवेलेंट है, ये दोनों आपस में बराबर कह सकते हैं हम।
तो यानी 360 अंश कोण 540 अंक के बराबर है। और गणित का कोण कितना है? गणित का 90 अंश है, तो 90 अंश कोण कितने किसके बराबर होगा? तो मैंने आपको क्या बताया था? मैंने आपको बताया था कि ये तो जाता है नीचे और ये जाता है ऊपर। अच्छा, नौ चौको छत्तीस, चार बार कटेगा ये, चार से हम भाग देंगे, चार एकम चार, चार तीन बारह, चार पंचे बीस, एक सौ पैंतीस अंक। तो यानी गणित में उस विद्यार्थी ने 135 अंक प्राप्त किए। ये हमारा आंसर है। अब तीसरा पार्ट ये हो चुका है। जांच कीजिए कि क्या सामाजिक विज्ञान और गणित में प्राप्त किए गए अंकों का योग विज्ञान और हिंदी में प्राप्त किए गए अंकों के योग से अधिक है। इसमें यह नहीं बताना है कि कितना अधिक है, केवल यह बताना है कि क्या अधिक है या नहीं है। तो इसके लिए हमें ज़्यादा मेहनत नहीं करनी है। हमें क्या करना है? सामाजिक विज्ञान और गणित, सामाजिक विज्ञान है ये और गणित ये है, इनके कोणों का योग क्या है? नब पैंसठ और नब्बे को जोड़ देंगे। तो हम यहाँ पर लिखेंगे सामाजिक विज्ञान और गणित के केंद्रीय कोणों का योग, तो कितना? पैंसठ और नब्बे, पैंसठ अंश और नब्बे अंश, यानी एक सौ पचपन अंश। ठीक है, अब उसके बाद फिर है विज्ञान और हिंदी। विज्ञान है अस्सी और हिंदी है सत्तर, तो इनका योग करेंगे। विज्ञान और हिंदी के केंद्रीय कोणों का योग तो कितना? तो एक अस्सी अंश और एक सत्तर अंश है, यानी एक सौ पचास अंश। तो प्रश्न एग्जैक्टली क्या पूछा था कि जांच कीजिए कि क्या सामाजिक विज्ञान और गणित में प्राप्त किए गए अंकों का योग विज्ञान और हिंदी में प्राप्त किए गए अंकों के योग से अधिक है? तो बिल्कुल हाँ। तो हम ये कह सकते हैं कि हाँ, सामाजिक विज्ञान और गणित के अंकों का योग विज्ञान और हिंदी के अंकों के योग से अधिक है। तो इस तरह से हम लिख देंगे फाइनली, हाँ, सामाजिक विज्ञान और गणित में प्राप्त किए गए अंकों का योग विज्ञान और हिंदी में प्राप्त किए गए अंकों के योग से अधिक है। और इसी के साथ ये प्रश्न हो गया समाप्त। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि ये क्वेश्चन भी आपको अच्छे से समझ आया होगा। पांचवा प्रश्न है, किसी छात्रावास में यानी किसी हॉस्टल में विभिन्न भाषाएं बोलने वाले विद्यार्थियों की संख्या नीचे दी गई है। तो यहाँ पर विभिन्न भाषाएं बोलने वाले विद्यार्थियों की ये संख्या है, इस तालिका में, इस टेबल में आप देख सकते हैं। इन आंकड़ों को एक पाई चार्ट द्वारा प्रदर्शित कीजिए। हमें इनका एक पाई चार्ट बनाना है। तो देखो, पाई चार्ट बनाने के लिए हमें केंद्रीय कोण बनाना होता है। तो उसके लिए पहले टेबल को इस तरह से हम बना देते हैं।
तो ये आप देख सकते हैं टेबल को मैंने ऐसे बना दिया, बिल्कुल जो क्वेश्चन लिखा है वैसे ही मैंने इसको इस तरह से लिख दिया है। तीसरा कॉलम जो मैंने अलग से बनाया है ये केंद्रीय कोण के लिए बनाया है। तो केंद्रीय कोण क्या होता है, जब हम पाई चार्ट बनाते हैं तो पाई चार्ट में अलग-अलग त्रिज्यखंड होते हैं। आपने देखा होगा पाई चार्ट में अलग-अलग त्रिज्यखंड जो होते हैं और इनके केंद्रीय कोण होते हैं। ये कोण है, ये कोण है, ये कोण है, ये कोण है। तो जब केंद्रीय कोण हमें पता होते हैं तभी हम पाई चार्ट बना पाते हैं। तो हम केंद्रीय कोण यहाँ पर बनाते हैं सबसे पहले। तो ज्ञात करना है हमें, ठीक है, केंद्रीय कोण कितने कितने हैं, कैसे ज्ञात करते हैं। तो देखो हिंदी बोलने वाले कितने हैं, चालीस, और कुल लोग कितने हैं, कुल जो विद्यार्थी हैं बहत्तर, तो उससे भाग दे देंगे और 360 से गुणा कर देंगे। 360 से क्यों गुणा किया, क्योंकि जो पूरा संपूर्ण कोण होता है वो 360 अंश का होता है और इसी के ही टुकड़े यहाँ पर अंदर होते हैं, तो 360 के दे दिया, ठीक है। अच्छा, अब ये कटेगा तो बहत्तर से तो ये कटता है पाँच बार, और पाँच से गुणा पाँच को बीस, दो सौ अंश। अच्छा ठीक है। अब इसके बाद अंग्रेज़ी, अंग्रेज़ी बोलने वाले बारह हैं और कुल कितने हैं, बहत्तर। तो वैसे ही हम करेंगे, ये पाँच बार जाएगा और बारह पाँचे साठ अंश ये हुआ। अब मराठी, मराठी नौ है तो नौ बटे बहत्तर गुणा तीन सौ साठ, फिर वही करेंगे, ये कटेगा पाँच बार, नौ पचे पैंतालीस, और उसके बाद फिर है सात बटे बहत्तर गुणा तीन सौ साठ, ये भी पाँच बटे पाँच बार कटेगा, पाँच सते पैंतीस अंश, और इसके बाद है चार, चार बटे बहत्तर गुणा तीन सौ साठ, पाँच बार जाएगा, पाँचों को बीस अंश। इन सबको जोड़ते हैं, क्या तीन सौ साठ आ रहा है, तो पाँच पाँच दस, ज़ीरो एक, तीन तीन छः, छः चार दस, दस छः सोलह, सोलह का छः हासिल एक, दो और एक तीन, बिल्कुल, यानी हमने ये ठीक ठाक किया है। अगर योग तीन सौ साठ नहीं आता यानी कुछ गड़बड़ हुई है बीच में फिर, तो ये हो चुका है, ठीक है। और अब हम इन कोणों की मदद से पाई चार्ट बनाते हैं। तो पाई चार्ट में सबसे पहले हमें चाहिए होता है एक वृत्त। तो ये एक वृत्त हमारे पास है और सबसे पहले क्या करते हैं, केंद्र से एक लाइन हम ये ड्रॉ कर देते हैं हमेशा हमेशा। और अब हम यहाँ से कोण बनाने की शुरुआत करेंगे। तो पहला कोण ये बनेगा, फिर कोई लाइन आएगी, फिर उससे दूसरा कोण बनेगा, फिर लाइन आएगी, इस तरह से होता है, ठीक है। तो और कोण हम किससे बनाएंगे, चांदे की मदद से, चांद। ओके, तो सबसे पहला कोण है 200 अंश का। तो यहाँ इसको हम रखते हैं बिल्कुल ज़ीरो पे, केंद्र पे हम इसका केंद्र रखेंगे ये, और 200, 200 कहाँ पर है, दो सौ तो देखो, अब 200 तो इसमें भी नहीं है, तो ये तो 180 तक यहाँ तक आता है, ठीक है। तो जब भी हमें चाँद की मदद से 180 अंश से बड़ा कोण बनाना होता है तो उसकी टेक्निक क्या है, अब देखिए 200 अंश का कोण कैसे बनाना है। तो एक तरीका इसका है, मैं आपको एक तरीका बताता हूँ। 360 अंश में से 200 माइनस करो, कितना हुआ? 160 अंश, है ना। तो हम 160 का दूसरी तरफ बनाएँगे, उल्टी तरफ बनाएँगे 160 का। कैसे देखो, तो 160 का बनाते हैं हम दूसरी तरफ। 160 कहाँ पर है? ये 160 है, ठीक है, दिख रहा है ना ये 160, ये तो ये 160 है। अब एक लाइन हम खींच देंगे इससे जोड़ जाने वाली, ये हमने लाइन खींच दी है। तो ये तो 160 अंश है, लेकिन ये वाला क्या हो गया? ये वाला 200 अंश हो गया। तो ध्यान रखना, 200 अंश कैसे बनाया? 160 मतलब 360 में से 200 को माइनस किया, बचा 160। वो 160 दूसरी तरफ बनाओ, तो 160 अगर इस तरफ है तो 200 फिर इस तरफ हो गया, तो ये 200 अंश हो चुका है। इसको वापस मिटा दो। और ये है हिंदी, तो यहाँ पे लिख देते हैं हिंदी। समझ आ गया? अब इसके बाद है अंग्रेज़ी 60 अंश, तो 60 अंश तो खैर सीधा बन जाएगा। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे ये बिल्कुल ये रख दिया, और यहाँ पर ये 60 ये आ रहा है यहाँ पे, है ना। तो ये 60 अंश अंग्रेज़ी, ठीक है। अब इसके बाद 45 अंश है मराठी, तो 45 यहाँ से हम कोण बनाएँगे, ठीक है ना। अब ये लाइन खींचे ना, इससे आगे 45 अंश बनेगा ऐसे। तो यहाँ पे हम रखेंगे चाँद, और ये 45, तो 45 ये ज़ीरो है, ये 45 यहाँ पर है, ये 45 है। तो यहाँ पर हम ये हो गया। पैंतालीस अंश है मराठी, ठीक है। फिर पैंतीस तमिल, तो पैंतीस, फिर इसके आगे यहाँ पे, इसके आगे कोण बनाएंगे, केंद्र को मिलाया केंद्र से, और ये परफेक्ट पैंतीस ये है यहाँ पर, है ना, ये पैंतीस है ना, ये तीस चालीस है, बीच में पैंतीस है, तो ये ये पैंतीस तमिल। और लास्ट जो बचता है उसको हम सीधा लिख सकते हैं, तो ये बीस है लास्ट वाला, और ये है बंगाली। यहाँ पर हम ये लिख सकते हैं हिंदी जो है ये चालीस है, अंग्रेज़ी बारह, मराठी के विद्यार्थी नौ हैं, तमिल के विद्यार्थी सात हैं, बंगाली के विद्यार्थी चार हैं। तो ये पाई चार्ट ड्रॉ हम कर चुके हैं और इसी के साथ ये पूरी प्रश्नावली समाप्त होती है। मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको सभी क्वेश्चंस अच्छे से समझ आए होंगे। और अब हम हल करते हैं इस चैप्टर की प्रश्नावली चार दशमलव दो के प्रश्नों को। और ये है इस प्रश्नावली का पहला प्रश्न। प्रश्न इस तरह से है, इन प्रयोगों में आप जो परिणाम देख सकते हैं, तो देखो यहाँ पर इस क्वेश्चन में दो पार्ट हैं। पहला पार्ट है लिखा हुआ पहिए को घुमाना और दूसरा पार्ट है दो सिक्कों को एक साथ उछालना। पहला पार्ट पे फोकस करो। यहाँ पर आप ये देख सकते हैं ये पहिया है, इसको जब हम ऐसा घुमाते हैं तो अभी तो ये जो तीर है बी के सामने टिका हुआ है, कभी कभार सी के सामने टिक सकता है, कभी इस तीर के सामने डी आ सकता है, कभी तीर के सामने ए आ सकता है। तो यही हमें बताना है कि जब हम इस पहिए को घुमाते हैं तो क्या-क्या परिणाम संभव हैं। तो इस तरह से हम पहले लिखेंगे पहिए को घुमाने से प्राप्त परिणाम। तो क्या-क्या परिणाम आ सकते हैं। देखो जब हम पहिए घुमाएंगे तो ए भी आ सकता है, बी भी आ सकता है, सी भी आ सकता है और डी भी आ सकता है। इसके अलावा तो कुछ और नहीं आ सकता ना। तो हम ये लिखेंगे कि जो परिणाम है वो या तो ए आएगा या बी आएगा या सी आएगा या डी आएगा। ठीक है, बात समझ आ गई। बी पार्ट हमारे पास है दो सिक्कों को एक साथ उछालना। तो देखो दो सिक्कों को जब एक साथ उछालते हैं तो उससे क्या-क्या परिणाम हमें प्राप्त होते हैं। ध्यान से इस बात को समझो। देखो दो सिक्के, एक ये है और एक ये है। जब हम इन सिक्कों को एक साथ उछालेंगे तो क्या आएगा? तो देखो या तो दोनों में हेड आएगा, तो यहाँ पे या तो दोनों में हेड है, या पहले में हेड आएगा दूसरे में टेल आएगा।
और क्या हो सकता है? और ये हो सकता है कि पहले में टेल हो, दूसरे वाले पे हेड हो, ये है, और या फिर दोनों पे टेल हो। तो यही, इसके अलावा कोई और परिणाम आपको देखने को नहीं मिलेगा। यहाँ एच का मतलब क्या है? एच है हेड, यानी जिसको कहते हैं चित, और टी का मतलब टेल, यानी पट। ठीक है, देखो अगर आपको ये लग रहा है कि पहले पार्ट में ए, ए दो बार होना चाहिए, तो ऐसा हम नहीं लिखेंगे, ए दो बार नहीं लिखेंगे, हम बस ये लिख रहे हैं कि क्या-क्या परिणाम प्राप्त हो सकते हैं। भाई जब ये वाला ए आएगा तो भी तो आप ये कहोगे ना कि ए आया है, ये वाला ए आएगा तो भी तो आप यही कहोगे कि ए आया है। तो इसीलिए यहाँ पर ए, बी, सी और डी यही परिणाम होंगे। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको ये अच्छे से समझ आया होगा। क्वेश्चन नंबर टू है, जब एक पासे को फेंका जाता है तो निम्नलिखित प्रत्येक घटना से प्राप्त होने वाले परिणामों को लिखिए। तो यहाँ पर दो पार्ट है, इनके भी अंदर पार्ट हैं। तो फर्स्ट का ए पार्ट, एक अभाज्य संख्या। देखो पासा क्या होता है, आपने देखा होगा, हम इसको डाइस कहते हैं, पासा कहते हैं, आपने देखा होगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जैसे चार, पाँच और छः बने हुए हैं, ऐसे ही इसमें एक, दो, तीन भी होते हैं। तो, तो सबसे पहले तो एक काम करते हैं, हम ये लिख देते हैं कि पासे के सभी संभव परिणाम, फिर तब इनको लिखेंगे। तो पासे को फेंकने से प्राप्त सभी संभव परिणाम, तो क्या-क्या परिणाम होते हैं जब हम एक पासे को फेंकते हैं, क्या-क्या आता है उसमें। तो पासे में देखो एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, इनमें से कोई भी आ सकता है। आप इसको चाहे ऐसे लगाओ या इक्वल करके यहाँ पे इनको ऐसे में रख दो, बात एक ही है, ठीक है ना। तो जब पासे को फेंकते हैं तो हमें ये परिणाम प्राप्त होते हैं, ये आप जानते हैं, है ना। जब ये हम फेंकेंगे तो क्या आएगा, या तो एक आएगा या दो आएगा या तीन, चार, पाँच, छः, इस तरह से। अब ये देखो, एक अभाज्य संख्या जब हम प्राप्त करेंगे तो उसमें क्या है, एक अभाज्य संख्या। जब एक अभाज्य संख्या की बात की जा रही है तो यानी कौन किन किन संख्याओं की बात की जा रही है हमें यह बताना है। तब जब अभाज्य संख्या की बात की जा रही है तो यानी अभाज्य का मतलब क्या है कि जिसमें किसी का भाग नहीं जाते, पर एक नहीं, ध्यान रखना, एक को हम अभाज्य संख्या नहीं लिखेंगे, ध्यान रखना। अभाज्य संख्या दो से शुरू होती है, दो एक अभाज्य संख्या है, तीन एक अभाज्य संख्या है, पाँच एक अभाज्य संख्या है, चार अभाज्य संख्या नहीं है क्योंकि इसमें दो से भाग जाता है, छह अभाज्य संख्या नहीं है, इसमें भी दो या तीन से भाग जाता है। तो ये अभाज्य संख्याएँ हैं, ठीक है।
बी पार्ट अगर हम देखें तो क्या है, ये हो गया है बी पार्ट। देखो एक अभाज्य संख्या नहीं, तो अभाज्य संख्या नहीं यानी कौन-कौन इसमें अभाज्य संख्या नहीं है। देखो एक अभाज्य संख्या नहीं होती है, ध्यान रखना है, ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है, बच्चे इसमें गलती करते हैं। चार अभाज्य संख्या नहीं, नहीं है और छः भी अभाज्य संख्या नहीं है। अच्छा, अब सेकंड है हमारे पास और इसका ए पार्ट, तो क्या कहता है ये, पाँच से बड़ी एक संख्या, तो कौन-कौन सी संख्या आ सकती है पाँच से बड़ी? जब हम पासा फेंकेंगे तो पाँच से बड़ी तो एक ही ऑप्शन है कि पाँच से बड़ी है तो छः आएगी, उससे तो कोई और नहीं ना, सात तो आ नहीं सकता इसमें, तो यही है बस। बी पार्ट क्या है, पाँच से बड़ी संख्या नहीं होनी चाहिए, तो पाँच से बड़ी नहीं, तो इसमें एक भी हो सकता है, पाँच से बड़ी नहीं है एक, दो, तीन, चार और पाँच भी इसमें आएगा, है ना, क्योंकि पाँच से बड़ी नहीं लिखनी हमने, बाकी सब लिख सकते हैं, तो बाकी पाँच भी लिख सकते हैं हम, ठीक है। तो ये हमारे आंसर है, तो ये भी मैं उम्मीद करता हूँ आपको समझ आ गया होगा। तीसरा क्वेश्चन है और इसमें हमें प्रायिकता ज्ञात करनी है, तो प्रायिकता का हम प्रॉपर सूत्र लगाएंगे, फॉर्मूला, और उसके बाद हम आंसर निकालेंगे। तीन पार्ट इसके हैं। पहला पार्ट देखो, प्रश्न एक ए में सूचक के डी पर रुकने की प्रायिकता ज्ञात कीजिए। तो आपको याद है प्रश्न एक का पहला पार्ट जिसमें पहिए को हमने घुमाया था, तो इसमें हमें जो ये पॉइंटर है सूचक, यानी ये जो यहाँ पे तीर है, ये डी पर इसके रुकने की प्रायिकता क्या है, यानी जब हम इस पहिए को घुमाएंगे तो सूचक के सामने डी आएगा, इसकी प्रायिकता क्या है। तो जब हम प्रायिकता निकालते हैं तो उसका क्या फॉर्मूला होता है, तो नीचे तो सभी परिणाम आते हैं जितने भी इसमें हैं, तो जितने यानी एक दो तीन चार पाँच, इन पांचों में से किसी भी एक जगह पे रुक सकता है, तो पांच ही हो गए। और ऊपर वो आते हैं जिसकी हमें प्रायिकता ज्ञात करनी है, जिसकी हमें प्रायिकता ज्ञात करनी है, तो हमें प्रायिकता ज्ञात करनी है कि जो सूचक है वो डी के सामने रुके, यानी जब हम इसको घुमाएंगे तो डी के सामने, तो डी तो एक ही बार है ना यहाँ पे, तो इसलिए ऊपर एक आएगा। तो डी पर सूचक यानी पॉइंटर जो तीर है उसके रुकने की प्रायिकता एक बटे पाँच है। यहीं पे अगर क्वेश्चन ये होता कि ए के यानी जो सूचक है उसके ए पर रुकने की प्रायिकता क्या है, तो ए कितनी बार है यहाँ पे, ए दो बार है, तो फिर क्वेश्चन में दो बटे पाँच आ जाता। तो ध्यान रखना मेरे दोस्तों कि जब हम प्रायिकता ज्ञात करते हैं तो नीचे आता है सभी संभव परिणाम, सभी परिणामों की संख्या। तो यानी ये यहाँ भी रुक सकता था, यहाँ भी रुक सकता था, यहाँ भी, यहाँ भी और यहाँ भी, तो टोटल पाँच।
और ऊपर आता है जो हमारे पक्ष में परिणाम होते हैं, यानी जिसकी प्रायिकता ज्ञात करनी होती है। तो जब हम डी की प्रायिकता निकालेंगे तो डी तो केवल एक बार है, एक बटे पाँच आएगा। ए की प्रायिकता निकालनी है तो वो दो बार है तो दो बटे पाँच आएगा। बात समझ आ गई? चलिए अब इसको प्रॉपर वे में लिखते हैं। मैंने इस चित्र को यहीं पे बना दिया, ये जो पहिया है और ये फर्स्ट में। अच्छा, तो सबसे पहले यहाँ पर सभी परिणाम कितने हैं, तो घटना के सभी परिणामों की संख्या, तो ये कितनी है? ये है पाँच। ठीक है, ध्यान रखना, जैसे मैंने कहा था एक दो तीन चार पाँच, क्योंकि यहाँ इनमें से किसी भी एक जगह रुक सकता है ये पॉइंटर। दूसरा यहाँ पर जिसकी प्रायिकता ज्ञात करनी है उसको हम कहेंगे अनुकूल परिणाम या पक्ष में। तो यहाँ पर प्रायिकता ज्ञात करनी है डी की, तो डी हो गया अनुकूल परिणाम या हमारे पक्ष में परिणाम, जिसकी प्रायिकता ज्ञात करनी है उसको हम ये कहेंगे। ठीक है, तो ध्यान रखना, हम अनुकूल भी कह सकते हैं या पक्ष में। तो ये है एक, ठीक है, पक्ष में केवल एक है क्योंकि डी की प्रायिकता निकालनी है, डी केवल एक बार है, तो यही हमने लिखा है कि डी भाई एक ही बार है यहाँ पे। इसको हम ये भी लिख सकते थे कि घटना बनाने वाले परिणामों की संख्या, जैसे बुक में फॉर्मूला है, लेकिन ये मुझे लगता है कि ज़्यादा सही तरीका है, आपको ज़्यादा अच्छे से समझ आएगा। अब हम लिखेंगे प्रायिकता। तो प्रायिकता क्या होती है? तो प्रायिकता होती है अनुकूल परिणाम बटे कुल परिणाम। तो सभी परिणामों की संख्या ये नीचे आएगी और जो अनुकूल परिणाम है यानी पक्ष में, ये ऊपर आएंगे। पक्ष में यानी जो पूछा गया है क्वेश्चन में। तो एक बटे पाँच हो गए, ये हमारा आंसर आ गया है। इस तरह से हम इसे करेंगे। अब है बी, अच्छी प्रकार से फेंटी गई बावन ताशों की गड्डी में से एक इक्का प्राप्त करने की प्रायिकता। तो ताश की गड्डी में सभी परिणामों की संख्या कितनी होगी? बावन। ताश की गड्डी में बावन ताश होते हैं। अब और अब अनुकूल परिणामों की संख्या, अनुकूल परिणाम यानी जो प्रश्न में जिसकी प्रायिकता ज्ञात करनी होती है वो अनुकूल हो गया। तो इसमें इक्का की प्रायिकता ज्ञात करनी है तो इक्का एक अनुकूल परिणाम हो गया। तो कुल कितने इक्के होते हैं? चार इक्के होते हैं। तो अनुकूल परिणामों की संख्या कितनी हो गई? चार। अनुकूल परिणाम कहो या पक्ष में परिणाम कहो, बात एक ही है। तो थोड़ा सा भी अगर आपको आइडिया हो ताश की गड्डी का तो आपको पता होगा कि उसमें चार इक्के होते हैं, चार दुग्गी होती है, चार तीन होते हैं, चार चार होते हैं, चार पाँच होते हैं। हर एक प्रकार का जो नंबर है उसमें चार बार होता है। चार ही उसमें किंग होते हैं, चार ही उसमें क्वीन होती हैं। इक्का बेगम बादशाह सभी, मतलब गुलाम बेगम बादशाह सभी चार चार होते हैं। तो इसीलिए जो प्रायिकता है क्या होगी?
तो प्रायिकता में क्या होता है, पक्ष के परिणाम बटे कुल परिणाम, तो यह आ जाएगा काट के एक बटे तेरह। ठीक है, आप चाहो तो बीच में इस तरह से भी ये लिख सकते हो, एक फॉर्मूला जो है इसका कि पक्ष में जो परिणाम है वो ऊपर आता है, कुल परिणाम घटना के नीचे आते हैं और इस तरह से हो जाएगा। और अगर आप नहीं भी लिखो तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, ये हमारा आंसर है। मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको समझ आ गया होगा ये। तो सी पार्ट यहाँ पर है और इसको यहीं पे ही सॉल्व करते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये सेब हैं, जी का मतलब ग्रीन यानी हरा सेब है, आर का मतलब लाल यानी रेड, रेड, ठीक है ना। तो रेड कितने हैं टोटल, एक दो तीन चार, चार रेड हैं, चार लाल सेब हैं और तीन हरे सेब हैं। ठीक है, हमें लाल सेब निकालने की प्रायिकता ज्ञात करनी है। तो इसमें क्या है कि सबसे पहले तो कुल सेब कितने हैं, तो इसको हम लिखते हैं कि सभी परिणामों की संख्या, तो कितने हैं ये, सात है ना, क्योंकि सात सेब हैं, सात यानी तीन तो इसमें हैं हरे सेब और चार इसमें हैं लाल सेब। अब जो घटना इसमें घटित हो रही है यानी लाल सेब को निकाला जा रहा है, इसके पक्ष में कितने परिणाम हैं, तो पक्ष के परिणामों की संख्या, तो घटना के पक्ष में कितने परिणाम हैं, घटना के पक्ष में चार परिणाम हैं। कैसे, लाल सेब एक ये है, एक ये है, एक ये है, एक ये है, तो टोटल चार हमारे पक्ष में है। पक्ष यानी जिसकी प्रायिकता हम ज्ञात कर रहे हैं वो कितने हैं, बस ये हमें देखना होता है। तो इसीलिए प्रायिकता क्या हो जाएगी कि जो पक्ष में है वो तो रहता है ऊपर, यानी जिसकी प्रायिकता निकालनी ऊपर रहेगा, और सभी जितने हैं परिणाम नीचे आते हैं यानी सात। तो ये हमारा आंसर आ गया चार बटे सात। समझे? तो आसान भाषा में मैं समझाता हूँ कि अगर आपको लाल सेब की प्रायिकता निकालनी है, नीचे तो सभी आएंगे, कितने, सात, और ऊपर आ जाएगा लाल। यहीं पे अगर हरे सेब ग्रीन एप्पल की निकालनी है तो ग्रीन एप्पल कितने हैं, तीन है ना, तो तीन बटे सात हो जाएगा। सिंपल। क्वेश्चन नंबर फोर है, दस पृथक पर्चियों पर एक से दस तक संख्याएं लिखी हुई हैं, एक पर्ची पर एक संख्या, इस तरह से उन्हें एक, एक बॉक्स में अच्छी तरह से मिला दिया जाता है। तो पर्ची में किया और उसके बाद उनको पर्ची में एक बॉक्स में उनको मिला दिया अच्छे से, ये अलग-अलग पर्चियां हैं इस तरह से, ठीक है। अब इसके बाद बिना देखे एक पर्ची निकालनी है, तो हमें अब प्रायिकता निकालनी है कि छः संख्या यानी एक संख्या है जिस पे छः लिखा हुआ है उसको प्राप्त करने की प्रायिकता क्या है, और ये सब अलग-अलग इसके पार्ट हैं। तो सबसे पहली बात हम क्या लिखते हैं इसमें, सबसे पहली, सबसे पहला देखते हैं कि कुल संभव परिणाम कितने हैं।
सबसे पहला यही आता है। तो यहाँ पे कुल संभव परिणाम, तो ये कुल कितने परिणाम हैं? दस परिणाम हैं। कैसे भाई? पर्ची में एक भी आ सकता है, दो भी आ सकता है, तीन भी आ सकता है, चार भी आ सकता है, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, क्योंकि पर्ची में लिखे हुए हैं। तो जब हम निकालेंगे तो इनमें से कोई भी आ सकता है ना। तो बेसिकली कहने का ये मतलब है कि पर्चियों में ये लिखे हुए हैं, इस तरह से पर्चियां हैं। तो कुल कितने पर्चियां हैं? दस पर्चियां हैं। तो कुल परिणामों की संख्या कितनी होगी? दस होगी। ठीक है, अब पहला पार्ट देखो। तो यहां पर हमें संख्या छह प्राप्त करना है। तो पक्ष में परिणामों की संख्या, पक्ष यानी जिसकी प्रायिकता हमें ज्ञात करनी है, इसका ध्यान रखना। तो पक्ष जो है अभी हमारी संख्या छह है, क्योंकि प्रायिकता किसकी ज्ञात करनी है हमें? संख्या छह, ये हमारा पक्ष है, यानी इसकी प्रायिकता हमें ज्ञात करनी है। तो पक्ष में परिणामों की संख्या, तो छह कितनी पर्चियों पे लिखा हुआ है ये बताओ। तो ये तो एक ही पर्ची पे लिखा हुआ है ना, तो बस, तो इसीलिए प्रायिकता क्या होगी? तो आप जानते हैं कि प्रायिकता कैसे निकालते हैं। पक्ष में जो परिणाम है यानी जिसकी प्रायिकता निकालनी है वो देखो कितनी बार है, केवल एक है। पक्ष में तो एक ही परिणाम है क्योंकि एक ही पर्ची पे छः लिखा हुआ है, लेकिन कुल पर्चियाँ कितनी हैं? दस हैं, तो प्रायिकता एक बटे दस हो जाएगी। बात समझ आ गई? तो इस तरह से हम ये लिखेंगे। अब सेकंड, छः से छोटी एक संख्या प्राप्त करना। तो अब छः से छोटी संख्या कौन सी होती है? छः से छोटी संख्या कौन कौन सी होती है? एक है, दो है, तीन, चार, पाँच। तो यानी जो पक्ष में है वो कितने परिणाम है, यानी जिसकी हमने प्रायिकता निकालनी, प्रायिकता निकालनी है छः से छोटी एक संख्या। और ऐसी कितनी संख्याएं हैं जो छः से छोटी यहाँ पे हैं जिनकी पर्ची बनी हुई है? कुल पाँच हैं। तो बस हो गया ना, प्रायिकता क्या हो जाएगी? तो प्रायिकता हो जाएगी पक्ष में जो परिणाम है वो ऊपर आएगा और कुल परिणाम यानी दस ये नीचे आएंगे, काट के एक बटे दो आ जाएगा। ये आंसर आ गया है। बात समझ आ गई? फिर है थर्ड, छः से बड़ी एक संख्या प्राप्त करना। छः से बड़ी संख्या कौन कौन सी है यहाँ पे? सात है, आठ है, नौ है, दस। तो यानी कुल कितने परिणाम हमारे पक्ष में हो गए? कितने पक्ष में कितने परिणाम हैं? चार परिणाम हैं। यानी छः से बड़ी संख्या कितनी है यहाँ पे? पक्ष यानी जिसकी प्रायिकता ज्ञात करनी, मैं बार बार ये बता रहा हूं। तो छः से बड़ी ये चार हैं यहाँ पे, तो चार हो गए, तो जो प्रायिकता है क्या हो जाएगी? तो प्रायिकता हो जाएगी पक्ष में चार परिणाम है और कुल परिणाम कितने हैं? दस।
तो प्रायिकता हमेशा क्या होती है? पक्ष में जो परिणाम है वो ऊपर आता है और कुल परिणाम ये नीचे आते हैं, ये ध्यान रखना। अब फोर्थ पार्ट है एक अंक की एक संख्या प्राप्त करना। एक अंक की कुल संख्याएँ कितनी हैं? संख्याएँ हैं कितनी जिनमें एक अंक होता है? तो देखो, एक में एक अंक होता है, दो में भी एक अंक होता है, तीन में भी एक अंक होता है, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, इनमें एक एक अंक होते हैं। दस में दो अंक आ जाते तो यह हमें नहीं लेना है। तो कुल कितने परिणाम हो गए इसमें? पक्ष में परिणाम कितने हो गए? एक अंक की संख्याएँ कितनी हैं? तो टोटल नौ संख्याएँ हैं। तो प्रायिकता क्या हो जाएगी? पक्ष में परिणाम बटे कुल परिणाम, तो पक्ष में तो नौ है बटे दस, और यह हमारा आंसर आ गया है। क्वेश्चन नंबर फाइव है, यदि आपके पास तीन हरे त्रिज्यखंड, एक नीला त्रिज्यखंड और एक लाल त्रिज्यखंड वाला एक पहिया, घूमने वाला पहिया है, तो एक हरा त्रिज्यखंड प्राप्त करने की प्रायिकता क्या है? ऐसा त्रिज्यखंड प्राप्त करने की प्रायिकता क्या है जो नीला न हो? ओके, तो यहाँ पर एक इस प्रकार का पहिया है, आप देख सकते हैं, एक नीला, एक लाल और तीन हरे त्रिज्यखंड हैं। और अब यहाँ पर एक पॉइंटर है, वो पॉइंटर कभी-कभार आप यहाँ पे देखते होंगे कि ये नीचे बना हुआ है इस तरह से, और ये पहिया घुमाएंगे हम और जिस रंग में आएगा वो वो रंग जीत जाएगा। इस तरह से आपने देखा होगा घूमने वाला पहिया। कभी-कभार पॉइंटर इसी में लगा होता है कि इस तरफ लगा है जैसे पॉइंटर, तो कैसे भी हो सकता है। तो बेसिकली कहने का ये मतलब है कि ये अलग-अलग त्रिज्यखंड है, इनको त्रिज्यखंड कहते हैं, ठीक है। ये, ये हरा, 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 तीन हरे त्रिज्यखंड हैं और, और आप देख सकते हैं एक नीला और एक लाल त्रिज्यखंड है। ओके, तो यहाँ पर हम ये लिखेंगे सबसे पहले कि सभी परिणामों की संख्या कितनी है। तो टोटल कितने त्रिज्यखंड हैं? टोटल पाँच हैं, तो सभी परिणामों की संख्या पाँच हो गई। तो पाँच हो गई क्योंकि इसमें कितने त्रिज्यखंड हैं? तीन हैं हरे, एक नीला और एक लाल। अब सबसे पहले तो हमें हरा त्रिज्यखंड प्राप्त करने की प्रायिकता ज्ञात करनी है। तो हरे त्रिज्यखंड यानी ये पक्ष में कह सकते हैं। तो जो सबसे पहला हमने ज्ञात करना है वो है कि हरे त्रिज्यखंड की प्रायिकता। तो पक्ष में परिणाम कितने हैं? पक्ष, पक्ष यानी अभी मैं हरे त्रिज्यखंड की बात कर रहा हूं। तो पक्ष में परिणामों की संख्या है टोटल तीन, क्योंकि हरे त्रिज्यखंड तीन है, तो इसकी प्रायिकता क्या हो जाएगी? तो इसीलिए हरे त्रिज्यखंड को प्राप्त करने की प्रायिकता हो गई तो जो सभी परिणाम है, यानी सभी कितने त्रिज्यखंड, पाँच हैं, वो नीचे आएगा, और पक्ष में यानी जिसकी प्रायिकता ज्ञात करनी है, यानी हरे त्रिज्यखंड कितने हैं, तीन है, तो तीन बटे पाँच हो जाएगा। ये बात समझ आ गई। अच्छा, दूसरा है कि नीला न हो, तो नीला अब कितने परिणाम है पक्ष में, पक्ष यानी नीला नहीं होना, नीला त्रिज्यखंड नहीं होना चाहिए। कितने हैं ऐसे कि नीला न हो, तो तीन तो हो गए हरे और एक हो गया लाल, तो तीन लाल और एक हरा मिलके टोटल कितने हो गए, चार हमारे पक्ष में परिणाम हो गए। तो प्रायिकता क्या हो जाएगी, तो प्रायिकता होती है पक्ष में परिणाम बटे कुल परिणामों की संख्या। तो नीला नहीं हो ऐसा कितने बारी है यहाँ पे कि नीला ना हो, तो ये नीला नहीं है, ये नीला नहीं है, एक मिनट, ये नीला नहीं है, ये नहीं है, ये नहीं है और ये नहीं है, चार नीले नहीं है ना, तो प्रायिकता कितनी हो गई, चार बटे, और सभी कितने हैं, सभी संभव परिणाम सभी पाँच हैं, आप देख सकते हैं, तो चार बटे पाँच प्रायिकता हो गई। इसको करने का एक और तरीका है, मैं आपको वो भी बताता हूँ। अगर आपको प्रायिकता ज्ञात करनी है, देखो अगर आपको प्रायिकता ज्ञात करनी है कि नीला नहीं हो, नीला त्रिज्यखंड नहीं होना चाहिए, तो इसके लिए क्या करना चाहिए, क्या फॉर्मूला है, ध्यान से देखो। जब भी नहीं हमें करना होता है ना, तो हम एक में से हाँ माइनस करते हैं, यानी एक वन में से हम माइनस करेंगे नीले होने की प्रायिकता। तो अगर एक में से हमने होने की प्रायिकता माइनस की तो नहीं होने की आ जाएगी, ध्यान रखना, ठीक है, क्योंकि नहीं होना और होना उनको मिलाकर वन होता है। अच्छा, अब होने की प्रायिकता कितनी है, तो नीला होने की प्रायिकता कितनी है बताओ यहाँ पे। तो आप जानते हैं कि नीले कितने हैं यहाँ पे, कितने त्रिज्यखंड नीले हैं, केवल एक ही तो है, और सभी कितने हैं, पाँच हैं। प्रायिकता ऐसे निकालते हैं, ठीक है, नीचे आता है सभी और ऊपर आता है जिसका चाहिए प्रायिकता, तो नीले की चाहिए तो ऊपर नीले आएँगे, यानी एक ही है, और, और ऊपर और नीचे सभी आएँगे, ठीक है ना। तो यहाँ पर एक बटे पाँच और इसे हल करेंगे आप तो पाँच माइनस एक बटे पाँच यानी चार बटे पाँच। तो इस क्वेश्चन को करने के दो तरीके हैं, आप ऐसे भी कर सकते हैं और आप ऐसे भी कर सकते हैं, ठीक है।
क्वेश्चन नंबर सिक्स है, प्रश्न दो में दी हुई घटनाओं की प्रायिकता ज्ञात कीजिए। तो प्रश्न दो में ये सभी घटनाएँ यहाँ पे लिखी हैं, मैंने उसको साथ में लिख दिया है। तो इनकी प्रायिकता ज्ञात करनी है। तो हमारे पास सबसे पहले क्वेश्चन क्या था ये, जब एक पासे को फेंका जाता है तो प्रत्येक घटना में परिणाम को लिखिए। ये अभाज्य संख्या क्या थी, अभाज्य संख्या नहीं कौन कौन सी थी। अब हमें प्रायिकता ज्ञात करनी है कि अभाज्य संख्या की प्रायिकता ज्ञात कीजिए, अभाज्य संख्या नहीं आने की प्रायिकता ज्ञात कीजिए, पाँच से बड़ी संख्या की प्रायिकता ज्ञात कीजिए, पाँच से बड़ी संख्या नहीं की प्रायिकता ज्ञात कीजिए। अब हमें ये निकालने हैं। तो जैसे हमने क्वेश्चन नंबर दो में भी किया था, पहले हम लिखेंगे कि सभी परिणाम क्या हैं। पहले सभी परिणाम लिखते हैं, ठीक है ना। सभी परिणामों की संख्या, यानी पासे को फेंक रहे हैं तो क्या-क्या आ सकता है। तो आप जानते हैं कि एक भी आ सकता है, दो आ सकता है, तीन आ सकता है, चार, पाँच, छः, इनमें से कोई भी आ सकता है। यानी संख्या कितनी हो गई, छः। ओके, तो प्रायिकता के फॉर्मूले में नीचे क्या आता है पता है ना, पूरी संख्या आती है तो सबके नीचे तो छः आएगा, ऊपर अलग-अलग संख्या आएंगी जिस तरह से क्वेश्चन है। तो फर्स्ट पार्ट का ए है अभाज्य संख्या। तो अभाज्य संख्या की प्रायिकता ज्ञात करनी है, ध्यान रखना। तो यहाँ पर पक्ष में परिणाम कितने हैं, पक्ष यानी जिसकी प्रायिकता ज्ञात करनी है, यानी अभाज्य संख्या। पहली बात तो ये बताओ कि अभाज्य संख्याएं कौन-कौन सी हैं। अभाज्य संख्या दो है, तीन है, पाँच है, ये अभाज्य संख्याएं हैं। तो पक्ष में कितने परिणाम हैं, कितने पक्ष में कितने परिणाम हैं, तीन है, आप देख सकते हैं भाई। अभाज्य संख्या या तो दो है या तीन है या पाँच आ सकती है। तो अब इसकी प्रायिकता क्या होगी, तो, तो प्रायिकता हो जाएगी इसकी, पक्ष में जो परिणाम है वो ऊपर आते हैं, आप चाहो तो पूरा फॉर्मूला लिख सकते हो। पक्ष में कितने परिणाम हैं, यानी अभाज्य संख्या, हमारा पक्ष अभी अभाज्य संख्या है वो निकालना है, कुल तीन है, ठीक है, ये जो हमने यहाँ पे लिखा है, और कुल परिणाम है छः, तो प्रायिकता हो गई एक बटे दो। ये कुल परिणाम यहाँ पर ये लिखे हैं। तो ये अब बी पार्ट है हमारे पास। बी पार्ट में पक्ष में परिणामों की संख्या क्या है, पर इस समय पक्ष क्या है, यानी जिसकी प्रायिकता निकालनी है। प्रायिकता किसकी निकालनी है, अभाज्य संख्या नहीं। अभाज्य संख्या नहीं कौन कौन सी नहीं है अभाज्य संख्याएं? अभाज्य संख्या एक नहीं है, चार नहीं है, पाँच नहीं, छः नहीं है अभाज्य संख्या। तो इसके परिणामों की संख्या क्या होगी, तीन। तो पक्ष में परिणामों की संख्या तीन हो गई है, ठीक है, और कुल परिणाम तो छः हैं, तो इसीलिए प्रायिकता क्या होगी, प्रायिकता हो जाएगी तीन बटे छः, यानी एक बटे तीन, एक बटे दो, है ना। पक्ष में परिणाम बटे कुल परिणाम तीन बटे छः, सबके नीचे ये आएगा, मैं बार बार आपको बता रहा हूँ, कंफ्यूज मत होना। सेकंड पार्ट हमारे पास है और इसका ए है, पाँच से बड़ी एक संख्या। तो यहाँ पर पाँच से बड़ी एक संख्या, इसकी हमें प्रायिकता याद करनी है। तो कितने परिणामों की संख्या है, पक्ष में परिणामों की संख्या, पाँच से बड़ी संख्या कौन सी है? पाँच से बड़ी तो केवल छः होता है ना भाई। पक्ष यानी पाँच से बड़ी संख्या, पाँच से बड़ी कौन सी संख्या है? हम पाँच से बड़ी तो वैसे दुनिया भर की संख्याएं होती है, लेकिन मैं पासे की बात कर रहा हूँ। पासा, जब पासे को हम लुढ़काते हैं तो पाँच से बड़ी कौन सी आ सकती है? पाँच से बड़ी छः आ सकती है। तो पक्ष में परिणामों की संख्या कितनी हो गई? ये है टोटल एक पक्ष, यानी पाँच से बड़ी, तो पाँच से बड़ी केवल एक ही संख्या है ना, तो इसीलिए इसकी प्रायिकता क्या होगी? तो इस घटना की प्रायिकता हो जाएगी एक बटे, यानी पक्ष में परिणाम बटे कुल परिणाम, यानी एक बटे छः। बी पार्ट है, बी पार्ट क्या है? पाँच से बड़ी संख्या नहीं, तो इसमें पक्ष में कितने परिणाम हैं? इस बारी पक्ष क्या है, यानी प्रायिकता किसकी निकालनी है? पाँच से बड़ी संख्या नहीं। तो कौन कौन सी है जो पाँच से बड़ी नहीं है? पाँच से बड़ी एक, दो, तीन, चार, पाँच। तो पक्ष के पक्ष में परिणामों की संख्या कितनी हो गई? ये होगी पाँच, है ना भाई। पाँच से बड़ी संख्या नहीं है, तो कितनी ऐसी संख्या है जो पाँच से बड़ी नहीं है? तो एक, दो, तीन, चार, पाँच। तो इसीलिए प्रायिकता क्या हो जाएगी इसकी? प्रायिकता हो जाएगी जितने परिणाम हमारे पक्ष में हैं, यानी यानी जिसकी प्रायिकता निकालनी है, पाँच से बड़ी संख्या नहीं, यानी पाँच, पाँच ऐसी संख्याएं जो पाँच से बड़ी नहीं है, नीचे सभी संख्याएं आएंगी यानी छः, और ये हमारा आंसर आ गया है। तो इस तरह से इन क्वेश्चंस को करेंगे। मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको अच्छे से ये समझ आ गया होगा। और इसी के साथ ये प्रश्नावली समाप्त होती है। दोस्तों, अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ ये वीडियो ज़रूर शेयर करें।